बदला तो मिला, लेकिन जिस लेवल पर नाजीज ने क्राइम किया था या जिस लेवल पर उन्होंने लोगों की जिंदगियां उनसे छीनी थी, जिस लेवल पर उन्होंने जनसंहार किया था, शायद उसका कभी भी बदला वापस नहीं लिया जा सकता था। कि इंडिया के अंदर हम लोग फॉलो करते हैं FPTP, first past the post system. ठीक है सर, इसमें क्या होता है कि बेसिकली हर पार्टी को जितने मेंबर वो खड़े करना चाहे कर सकती है। एक ऐसी जमीन जहां पर सिर्फ और सिर्फ नाजीज रहेंगे और वो जमीन बहुत खुशहाल जमीन होगी। हेलो my Neev army, कैसे हैं आप सभी लोग? I am your social science educator Sameer Tripathi and I welcome you all to this session. I hope आप सभी लोग बहुत ही शानदार और जबरदस्त होंगे। दोस्तों, I know festive season है, पढ़ाई का इतना मन नहीं कर रहा है, तो कैसी चल रही है आप सभी की दिवाली की तैयारियां? एक बार मुझे चैट के अंदर जरूर बताइएगा फायर इमोजी के साथ। एंड साथ साथ थोड़ी सी पढ़ाई भी कर लो क्योंकि एग्जाम जल्द ही नजदीक आने वाले हैं। तो ठीक है, दिवाली सेलिब्रेशन चलती रहनी चाहिए, लेकिन उसी के साथ साथ थोड़ी बहुत पढ़ाई भी चलती रहनी चाहिए, राइट? क्योंकि दोनों चीज़ें बैलेंस करनी है। लेकिन हाँ, दिवाली का एंजॉयमेंट वो ज़्यादा होना चाहिए, पढ़ाई ठीक है थोड़ी कम भी हो जाए चल जाएगा यार, फेस्टिव सीजन है, थोड़ा तो एंजॉय करेंगे ना हम लोग, तो बिल्कुल एंजॉय करने का है। थोड़ी थोड़ी पढ़ाई करो, ज़्यादा ज़्यादा मस्ती करो और जमकर एंजॉय करो। दोस्तों, आज इस वीडियो सेशन के अंदर हम शुरू करेंगे हमारा हिस्ट्री का चैप्टर नंबर थ्री, जो कि one of the most you know important chapter भी आप कह सकते हैं हमारी एनसीईआरटी का, क्योंकि इसमें से कई सारे सवाल पूछे ही जाते हैं। Nazism and the rise of Hitler. और इनफैक्ट एक one of the important chapter भी आप कह सकते हैं इस पॉइंट ऑफ व्यू से कि इनमें जो जानकारियां दी गई हैं, जो फैक्ट्स हमें बताए गए हैं, वो हमें जानना भी जरूरी है, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है और थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड कई बार हमें चैप्टर लगता भी है, तो नथिंग टू वरी अबाउट, क्योंकि इस चैप्टर के लिए what I am going to do is कि आपको मैं किसी पीपीटी से नहीं पढ़ाऊंगा, मैं आपको डायरेक्टली बुक से ही पढ़ाने वाला हूं। बुक्स की लाइन बाय लाइन मैं आपको you know explanation देने वाला हूं, ताकि ये चैप्टर आपका बहुत अच्छे से तैयार हो जाए, ताकि जब आप बुक को देखें तो आपको सारी बातें याद आ जाए कि हाँ, ये तो हमारे समीर सर ने बताया था कि यहाँ पर इस पॉइंट का मतलब ये है। तो इस पूरे चैप्टर को हम बहुत अच्छे से, बहुत मजे से, बहुत डिटेल में पढ़ने वाले हैं और सारी चीजों को क्लियर करने वाले हैं, राइट। तो बहुत मजा आएगा, एकदम बेहतरीन तरीके से पूरा लेक्चर आप लोगों को देखना है, पूरा लेक्चर कवर करना है और हो सके तो साथ में अपनी एक एनसीईआरटी बुक लेकर भी बैठ जाओ, ताकि मैं जब चीजें यहां पर बता रहा हूं तो आप अपनी बुक में भी उसको देखते रहें और साथ साथ मार्क करते रहें कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। देखो, इस चैप्टर में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि लास्ट लेक्चर में आप लोगों को याद होगा हिस्ट्री का जो लास्ट लेक्चर था उसमें सोशलिज्म इन यूरोप की हमने बात की थी कि किस प्रकार से रशिया के अंदर सोशल रेवोल्यूशन हुआ था और किस प्रकार से फरवरी अक्टूबर रेवोल्यूशन हुआ और you know monarchy को हटाकर रिपब्लिक स्टैब्लिश किया और बाद में रिपब्लिक से भी सत्ता छीनकर सोशलिज्म स्थापित कर दिया गया। अब देखो, यूरोप के कुछ हिस्सों में तो सोशलिज्म स्थापित हो गया, लेकिन वहीं पर यह वो टाइम पीरियड है जब कुछ हिस्सों में डिक्टेटरशिप स्टैब्लिश होगी। डिक्टेटरशिप का मतलब समझते हो?
डिक्टेटरशिप का मतलब होता है जब कोई मिलिट्री लीडर पावर अपने हाथ में ले ले देश चलाने की, तो उसको बोलते हैं डिक्टेटरशिप। ये चीज हमें देखने को मिलती है जर्मनी के अंदर hitler के द्वारा और इटली के अंदर मुसोलिनी के द्वारा। मुसोलिनी की स्टोरी ऑल द बुक में नहीं दी गई है, but one of the great dictators की जब हम बात करते हैं तो it was Hitler in Germany and Mussolini in Italy. Present context में तो आप सभी जानते ही हैं नॉर्थ कोरिया में भी डिक्टेटरशिप चल रही है, है ना। आई होप आप उनका नाम जानते होंगे उन डिक्टेटर का। अगर जानते हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में आप बताएंगे कि नॉर्थ कोरिया में अभी जो डिक्टेटर रूल कर रहे हैं उनका नाम क्या है। तो आई होप अब आप उन चीजों को रिलेट कर पाएंगे कि बेसिकली डिक्टेटरशिप थी क्या। अब ये जर्मनी में कैसे स्टैब्लिश हुई, क्या-क्या चीजें थी और क्या ये डिक्टेटरशिप केवल और केवल सत्ता ग्रहण करने के लिए थी या फिर किसमें कुछ और भी चीजें थी। जो Nazism की हम बात करते हैं तो ये एक पूरी आइडियोलॉजी अपने आप में आखिर क्या थी। ज्यूज का जो लार्ज स्केल में प्रोसिक्यूशन हुआ, ज्यूज को जो लार्ज स्केल में मारा गया, क्या वो Nazism से ही जुड़ा हुआ था या उसका कोई और रीजन था? और सिर्फ ज्यूज को ही मारा गया क्या, क्या दूसरी कम्युनिटी या दूसरे रेस के लोगों को भी मारा गया था? ये सारी चीजें इस चैप्टर के अंदर हम बहुत डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे और ये जो सारे सवाल हमारे अंदर चल रहे हैं उनका जवाब हम ढूंढने की कोशिश करेंगे। बेसिकली हमारे चैप्टर की शुरुआत होती है कहानी की जो 1945 की कहानी है, 1945। 1945 की स्प्रिंग के आसपास के टाइम पे एक 11 ईयर ओल्ड लड़का है, जर्मन बॉय, जिसका नाम है हेलमुथ। हेलमुथ अपने बेड पर लेटा हुआ था, तभी उसने अपने पेरेंट्स को बात करते हुए सुना कि वो टाइम नजदीक आ गया है जब उसके फादर उसकी मदर से बोल रहे थे कि या तो मैं तुम सबको मार दूं या तो मैं खुद सुसाइड कर लूं, राइट, या तो मैं पूरी फैमिली को मार दूं या तो मैं खुद सुसाइड कर लूं। और ऐसा क्यों कहा गया? क्योंकि भाई देखो, हम अब युद्ध में हार चुके हैं और अलाइज अब हमारे लिए आ रहे हैं और हमने जो ज्यूज के साथ किया है उसके लिए वो हमें कड़ी सजा देने वाले हैं। अगली मॉर्निंग हेलमुथ के पिताजी उन अपनी फैमिली को लेकर पिकनिक में जाते हैं जंगलों में, जहां पर बाद में वो सुसाइड कर लेते हैं। आगे चलकर हेलमुथ अपने पिताजी की बॉडी को देखता है, खून से लथपथ बॉडी को, एंड you know उसे पता चलता है कि मतलब क्या-क्या सिनेरियो हुआ था। वो इतना ट्रॉमेटाइज हो गया था इन सब चीजों को सुनकर कि भाई उसने अगले 9 साल तक अपने घर में खाना ही नहीं खाया, ये सोचकर कि कहीं उसको जहर ना दे दिया जाए। अब हेलमुथ को ये चीज समझ नहीं आ रही थी कि आखिर इसका क्या मतलब था, लेकिन हेलमुथ, हेलमुथ के पिताजी एक नाजी थे। हेलमुथ के पिताजी एक नाजी थे जिन्होंने वर्ल्ड वॉर टू के दौरान लार्ज स्केल में ज्यूज को मारा था, राइट। एडोल्फ hitler के सपोर्टर थे एंड वर्ल्ड वॉर टू के दौरान उन्होंने लार्ज स्केल में ज्यूज को मारा था। और कहीं ना कहीं जब वर्ल्ड वॉर टू खत्म हुआ और जर्मनी हार गया तो उनके मन में ये खौफ आ गया था कि अब हमने जो भी क्राइम किए हैं उसकी सजा हमको मिलेगी। बेसिकली जब हम hitler की बात सुनते हैं तो Hitler was the dictator of Germany और माना जाता है कि वो जर्मनी को एक सुपर पावर बनाना चाहता था, वो पूरे यूरोप को कॉन्कर करना चाहता था, पूरे यूरोप को जीतना चाहता था। और उसी व्यक्ति ने लार्ज स्केल में ज्यूज को मारा भी था, लार्ज स्केल में ज्यूज का प्रोसिक्यूशन किया था कंसंट्रेशन कैंप्स के अंदर ले जा ले जाकर। लेकिन Nazism केवल एक या दो you know अलग अलग विचार नहीं है। Nazism अपने आप में ही एक बहुत बड़ी आइडियोलॉजी है। सिर्फ Nazism का मतलब ये नहीं कि जर्मनी को सुपर पावर बनाना है, या सिर्फ Nazism का मतलब ये नहीं कि ज्यूज को मारना है। Nazism अपने आप में एक बहुत you know बड़ी आइडियोलॉजी है जिसको हम इस चैप्टर के अंदर बहुत डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे, right. Nazism it was a system, Nazism it was a system, it was a system, एक स्ट्रक्चर ऑफ आइडियाज की वर्ल्ड और पॉलिटिक्स कैसे चलना चाहिए। और डिटेल में Nazism के बारे में हम समझने की कोशिश करते हैं और हेलमुत के पिताजी ने आखिर खुद को क्यों मार लिया ये भी समझने की कोशिश करते हैं। बेसिकली ये पूरी कहानी शुरू होती है वर्ल्ड वॉर टू के साथ। वर्ल्ड वॉर टू के साथ देखो, वर्ल्ड वॉर टू की शुरुआत कब हुई थी, मैं आपको थोड़ा सा कॉन्सेप्ट, कॉन्टेक्स्ट दे देता हूं। वर्ल्ड वॉर टू की शुरुआत मानी जाती है 1939 में हुई थी और ये चला था 1945 तक। वर्ल्ड वॉर टू में दो सुपर पावर्स लड़ाई लड़ रही थी, एक तरफ थी अलाइज और दूसरी तरफ थी सेंट्रल पावर्स। सेंट्रल या एक्सिस पावर्स की मैं बात करूं, अलाइज या एक्सिस पावर, एक्सिस पावर की मैं अगर बात करता हूं तो एक्सिस पावर में हमारे पास थे जर्मनी, जापान और इटली, और अलाइज की तरफ हमें देखने को मिलते हैं ब्रिटेन, यूएसएसआर, यूएसए, फ्रांस। ठीक है, इनके बीच में मेजरली ये लड़ाई चल रही थी जिसमें एक्सिस पावर 1945 में हार गए थे। आपने बहुत ज्यादा सुना भी होगा कि यूएसए ने जापान पर दो एटम बॉम्ब गिरा दिए थे, हिरोशिमा और नागासाकी पर, जिसके चलते ये युद्ध खत्म हो गया था। तो मई 1945 में क्या होता है, मई 1945 में जर्मनी ने अलाइज को सरेंडर कर दिया था। जर्मनी ने अलाइज को सरेंडर कर दिया था और रीजन मैंने आपको बता दिया क्या रीजन था। यूएसए ने जापान पर, यूएसए ने जापान पर दो एटम बॉम्ब गिरा दिए थे हिरोशिमा और नागासाकी के इलाकों में। अब चूंकि ऑब्वियसली उनको पता था कि हम युद्ध हार चुके हैं और आगे जो होने वाला है वो अच्छा नहीं होगा, क्योंकि हमने जो ज्यूज और बाकी लोगों के साथ किया है उसकी कड़ी सजा हमें मिलेगी। तो hitler के जो मिनिस्टर थे गोएबल्स, hitler के मिनिस्टर गोएबल्स और hitler की, hitler ने you know Berlin में उन्होंने एक बंकर बनाया हुआ था जिसके अंदर वो खुद को छुपा कर रखे हुए थे। वहां जाकर उन सभी ने, वहां जाकर उन सभी ने मिलकर सुसाइड कमिट कर लिया, उनकी फैमिली ने सुसाइड कमिट कर लिया, राइट। बर्लिन बंकर में, बर्लिन बंकर में अप्रैल में ही, युद्ध में हारने से पहले ही, मई में उन्होंने सरेंडर किया, अप्रैल में हारने से पहले उनको पता चल गया था कि हम हारने वाले हैं, तो उन्होंने सुसाइड कर लिया। वॉर जब खत्म हुआ तो एक काउंसिल बनाई गई जिसको कहा गया international military tribunal. International military tribunal ये एक ट्रिब्यूनल होता है जो ये देखता है कि वॉर क्यों हुआ, वॉर में किसने कितना क्राइम किया, वॉर में किसने कितना लॉस किया, वॉर में किसने कितने ज्यादा लोगों को मारा। न्यूरेमबर्ग ये एक शहर है जर्मनी का ही, वहां पर ये ट्रिब्यूनल सेटअप की गई और इसका मेन मोटिव क्या था कि नाजीज ने जो ज्यूज को मारा है, नाजीज ने जो you know पूरे दुनिया की पीस को खरा, खराब किया है, नाजीज ने जो वॉर के दौरान इतने ज्यादा क्राइम किए हैं, you know इंसानियत के अगेंस्ट में जो क्राइम किए हैं, उसके लिए उनको सजा दी जाएगी।
जर्मनी ने जो वॉर के दौरान काम किया है, जर्मनी की गवर्नमेंट ने जो वॉर के दौरान काम किया गया है, उनको कहा गया क्राइम्स अगेंस्ट ह्यूमैनिटी, कि ये किसी एक व्यक्ति या व्यक्ति विशेष या ग्रुप के अगेंस्ट में क्राइम नहीं, ये पूरी इंसानियत के अगेंस्ट में क्राइम है, क्योंकि जिस तरीके से ज्यूज को प्रोसिक्यूट किया गया था that is completely unacceptable, intolerable, right. और इसी के चलते क्या बात होनी शुरू हुई कि भाई ये जो नाजीज जो बच गए हैं इनको कड़ी से कड़ी सजा दी जानी चाहिए। बेसिकली हुआ क्या था, सेकेंड वर्ल्ड वॉर की आड़ में नाजीज ने एक जीनोसाइड डेवलप कर दिया था, एक जीनोसाइड करना शुरू कर दिया था। जीनोसाइड का मतलब समझते हो, लार्ज स्केल में लोगों को मारना, जनसंहार, that is known as genocide. तो वो वॉर केवल किसी कंट्री के अगेंस्ट में वॉर नहीं था, जर्मनी इस वॉर के नाम पर जीनोसाइड कर रहा था, लार्ज स्केल में लोगों को मार रहा था, कुछ सिलेक्टेड ग्रुप ऑफ लोगों को लार्ज स्केल में मार रहा था। जैसे आप देखेंगे कि भाई छह मिलियन ज्यूज मारे गए थे इस टाइम पे, six million Jews, you can understand, six million Jews का मतलब समझ लो साठ लाख ज्यूज को मारा गया, दो लाख जिप्सीज को मारा गया। जिप्सीज कौन थे? ये बेसिकली नोमैडिक पीपल थे, ये बेसिकली चरवाहे थे जो नॉर्थ अफ्रीका के इलाकों में देखने को हमें मिलते थे और यूरोप के इलाकों में। एक मिलियन पॉलिश पोलैंड के लोगों को मारा गया, इनफैक्ट सत्तर हजार जर्मन्स को तक मारा गया। उसने केवल जर्मनी को भी नहीं छोड़ा, उसने जर्मन्स को भी मारा जो फिजिकली और मेंटली डिसेबल्ड थे, उनको तक को मार दिया गया। Can you understand? और जो भी उनके पॉलिटिकल अपोजिशन में थे hitler के, उनको तक मारा गया। नाजीज बहुत you know एकदम आप क्या कह सकते हैं, इतने बुरी तरीके से लोगों को मारते थे जो हमारी इमेजिनेशन से भी बाहर है। वो ऐसे बड़े-बड़े रूम बनाते थे जिसको कॉन्सेंट्रेशन चैम्बर कहा जाता था। इस रूम को पूरी तरीके से पैक कर दिया जाता था और उसमें एक शॉवर लगा होता था। उस शॉवर से पानी नहीं, गैस निकलती थी। अब लोगों को एक साथ एक रूम में भर दिया और उसमें जहरीली गैस छोड़ दी। पांच मिनट के अंदर लोग दम घुटने से मर जाते थे। इतने लोग मारे गए जिसकी, जिसका अंदाजा आप लगा भी नहीं सकते। ये तो केवल कुछ नंबर्स हैं, बट शायद इससे ज्यादा लोग इस पूरे युद्ध के दौरान मारे गए थे। तो नाजीज ना केवल अपने लोगों को मार रहे थे वॉर के अंदर, बट सेम you know दूसरी रेस के लोगों को मार रहे थे, और जिस भी इलाके में वो जाते, जिन लोगों को वो पसंद नहीं करते, इवन उनको भी प्रोसिक्यूट कर देते। लार्ज स्केल में नरसंहार उन लोगों ने किया था। नरसंहार कैसे? गैस चैम्बर में ले जाकर। पर्टिकुलरली उनका सबसे फेमस एरिया था ऑशविट्स। ऑशविट्स में सबसे बड़ा गैस चैम्बर था। आज वहां पर म्यूजियम बनाया गया है इन्हीं ज्यूज या बाकी रेस के लोगों को जिनको मारा गया उनकी जगह पर। वहां पर इतने सारे जूते, इतने सारे कपड़े मिले हैं जिन लोगों को मारा गया था उनके। न्यूरेमबर्ग ट्रिब्यूनल, न्यूरेमबर्ग ट्रिब्यूनल क्या है? यही इंटरनेशनल, ये क्या कहते हैं, कहां चला गया, इंटरनेशनल मिलिट्री ट्रिब्यूनल जो न्यूरेमबर्ग में सेटअप हुआ था, इसी को न्यूरेमबर्ग ट्रिब्यूनल भी कहा गया। न्यूरेमबर्ग ट्रिब्यूनल ने क्या किया, सिर्फ ग्यारह नाजीज को डेथ सेंटेंस दिया, सिर्फ ग्यारह नाजीज को डेथ सेंटेंस दिया, बाकी सबको, बाकी सबको लाइफ इंप्रिजनमेंट घोषित कर दिया, सबको लाइफ इंप्रिजनमेंट दे दिया। ऑल्दो ठीक है, बदला तो मिला, लेकिन जिस लेवल पर नाजीज ने क्राइम किया था या जिस लेवल पर उन्होंने लोगों की जिंदगियां उनसे छीनी थी, जिस लेवल पर उन्होंने जनसंहार किया था, शायद उसका कभी भी बदला वापस नहीं लिया जा सकता था। बात समझ रहे हैं?
अल्टीमेटली लोगों को ये समझ आया कि ये जर्मनी की जो पूरी कहानी है ना, इसकी शुरुआत फर्स्ट वर्ल्ड वॉर से ही हो गई थी। ये जो पूरा rise of hitler है या जो जर्मनी के अंदर ये सारी चीजें हुई, कहीं ना कहीं इसकी शुरुआत फर्स्ट वर्ल्ड वॉर से ही हो गई थी। तो आखिर ऐसी क्या चीजें थी कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद जर्मनी के अंदर hitler का राइज होना शुरू हुआ और hitler ने लार्ज स्केल में लोगों को परसिक्यूट करना शुरू किया। इस चीज को समझने के लिए हम लोग चलते हैं फर्स्ट वर्ल्ड वॉर की ओर, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर की कहानी को समझते हैं। देखो भाई, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर का मैं आपको टाइम पीरियड बता देता हूं। First world war, first world war का टाइम पीरियड है 1914 से लेकर 1918 तक। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में भी अगेन दो पावर्स थी, अलाइज और सेंट्रल पावर या एक्सिस पावर, आप कुछ भी कह सकते हैं, अलाइज और सेंट्रल पावर। अलाइज में हमारे पास अगेन इस तरफ थी ब्रिटेन, फ्रांस, लेकिन यहां पर इटली इनके साथ लड़ रहा था, अलाइज के साथ इटली। उसके अलावा हमारे पास है अमेरिका और रशिया। और दूसरी तरफ सेंट्रल पावर की मैं बात करूं तो जर्मनी, ऑस्ट्रिया हंगरी और Ottoman Turkey. Germany, Austria Hungary और ओटोमन टर्की सेंट्रल पावर में थे। एंड अगेन इस फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में भी जर्मनी हार गया था। इस फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में भी जर्मनी हार गया था। अलाइज ने जर्मनी को हरा दिया था। जर्मनी एक बहुत पावरफुल एम्पायर था, ठीक है, जर्मनी एक बहुत पावरफुल एम्पायर था। लेकिन होता क्या है, इन्होंने फर्स्ट वर्ल्ड वॉर लड़ा 1914 से 1918 के बीच में ऑस्ट्रियन एम्पायर के साथ। किसके अगेंस्ट में? अलाइज के अगेंस्ट में। अलाइज में कौन कौन थे? इंग्लैंड, फ्रांस, रशिया और उसके साथ साथ इटली और अमेरिका भी था। सभी ने ज्वाइन को बहुत जोरों शोरों से, you know, एकदम बेहतरीन तरीके से ज्वाइन किया और सभी ने कहा कि नहीं, हम युद्ध को जमकर लड़ेंगे, जमकर हम इस युद्ध में अपने देश के प्राइड के लिए हम ये युद्ध लड़ रहे हैं, तो हम जमकर you know लड़ाई लड़ेंगे। सबको लगा कि छोटा सा युद्ध है, खत्म हो जाएगा एक आध महीने में, लेकिन लोगों को ये उम्मीद नहीं थी कि ये युद्ध चार सालों तक चलेगा, चार सालों तक चलेगा। और सिर्फ आपको पता ही है, जब युद्ध होता है तो इकोनॉमिकल रिसोर्सेज तो खत्म होते ही हैं, साथ ही साथ कितना डेथ और डिस्ट्रक्शन भी होता है। तो लोगों ने जहां सोचा कि ये एक आध महीने में युद्ध खत्म हो जाएगा, ये युद्ध चार सालों तक चला और यूरोप का ऑलमोस्ट पूरा रिसोर्स इस युद्ध में खत्म हो गया। जर्मनी ने इनिशियली बहुत अच्छा परफॉर्म किया और उसने फ्रांस और बेल्जियम के इलाकों को अपने कब्जे में कर लिया। जर्मनी ने इनिशियली फ्रांस और बेल्जियम के इलाकों को अपने कब्जे में कर लिया, लेकिन जब 1917 में युद्ध के अंदर यूएस की एंट्री हुई, यूएस की एंट्री हुई तो यूएस की एंट्री ने अलाइज को बहुत पावरफुल बना दिया एंड अल्टीमेटली जर्मनी हार गया, सेंट्रल पावर्स और जर्मनी हार गया 1918 नवंबर में। अब हार के बाद क्या हुआ, ये चर्चा हुई कि भाई आखिर युद्ध का पूरा खर्चा किसके ऊपर जाएगा, ये जो युद्ध हुआ है इसका लॉस जो हुआ है इस लॉस को कौन भरेगा। तो अल्टीमेटली क्या किया गया, युद्ध का दोष किसी ना किसी को तो देना था, तो सारी कंट्रीज ने मिलकर क्या किया, युद्ध का सारा दोष जर्मनी के ऊपर थोप दिया। और जर्मनी के ऊपर युद्ध का सारा you know दारोमदार थोप कर क्या कहा गया कि भाई जर्मनी के कारण ये युद्ध हुआ था, और अगर ये युद्ध जर्मनी के कारण हुआ था तो अब जो भी युद्ध के अंदर हमारा लॉस हुआ है उस सभी लॉस को क्षतिपूर्ति करने का जो पूरी जिम्मेदारी है वो जर्मनी की है। जर्मनी के अंदर से पहला काम क्या किया गया, अब देखो आफ्टर द वॉर क्या क्या चीजें हो रही है सुनते हुए चलना। इंपीरियल जर्मनी के हारने के बाद वहां से राजा को हटा दिया गया, राजा ने थ्रोन को छोड़ दिया। एब्डिकेशन का मतलब होता है त्याग देना। जर्मनी के राजा ने अपने सिंहासन को त्याग दिया और क्या किया, एक पार्लियामेंट्री गवर्नमेंट स्थापित की गई जिसको बोला गया वीमर रिपब्लिक। एक नेशनल असेंबली बनाई गई वीमर में, वीमर एक शहर का नाम है, और उन्होंने एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट स्थापित की कहां पर, जर्मनी में। एक डेमोक्रेटिक कॉन्स्टिट्यूशन के साथ एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट स्थापित की कहां पर, जर्मनी ने की। भाई अब जर्मनी के ऊपर राजा का रूल नहीं है, यहां पर अब इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स का राज्य होगा। ये एक रिपब्लिक और डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट हम स्टैब्लिश कर रहे हैं जर्मनी के अंदर एक फेडरल स्ट्रक्चर के साथ। फेडरल स्ट्रक्चर के साथ मतलब क्या हुआ कि भाई अलग अलग लेवल ऑफ गवर्नमेंट होगी, सेंट्रल गवर्नमेंट होगी, स्टेट गवर्नमेंट होगी, लोकल गवर्नमेंट होगी। तो क्या डिसाइड किया गया युद्ध के बाद कि राजा को सत्ता से हटा दिया गया और एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट स्थापित की गई जो कि एक इलेक्टेड गवर्नमेंट होगी और सबको राइट टू वोट दिया गया। ठीक है, अब सारे डेप्यूटीज या सारे नेता जो होंगे जर्मन पार्लियामेंट के लिए वो इलेक्टेड होंगे और सबको राइट टू वोट दिया जाएगा, यूनिवर्सल एडल्ट सफरेज। जर्मनी की पार्लियामेंट को क्या बोला जाता है? जर्मनी की पार्लियामेंट को बोला जाता है बच्चे राइखस्टैग। जर्मनी की पार्लियामेंट को क्या बोला जाता है? जर्मनी की पार्लियामेंट को बोला जाता है बच्चे राइखस्टैग। ठीक है, जर्मनी की पार्लियामेंट को क्या बोला जाता है? राइखस्टैग। ये सारे टर्म्स आपको याद रखने हैं। तो पहला काम क्या हुआ? पहला काम क्या हुआ? पार्लियामेंट्री पार्टीज ने मिलकर जर्मनी की पॉलिटी को दोबारा से शेप किया, एक नेशनल असेंबली स्थापित की गई कहां पे? वीमर ने। और उन्होंने क्या किया? उन्होंने एक डेमोक्रेटिक कॉन्स्टिट्यूशन स्टैब्लिश किया और एक फेडरल स्ट्रक्चर स्टैब्लिश किया। और क्या बोला कि अब जर्मन पार्लियामेंट के लिए, जर्मन पार्लियामेंट या फिर राइखस्टैग के लिए वोटिंग होगी और सबको universal votes, universal adult suffrage दिए गए, मतलब विमेन को भी वोटिंग राइट्स दी गई यहां पर। ठीक है सर, ये जो रिपब्लिक फॉर्म हुई इस रिपब्लिक को बोला गया वीमर रिपब्लिक। क्या बोला गया? वीमर रिपब्लिक। ठीक है सर, ये तो अच्छी बात है क्योंकि हर राज्य यही कोशिश कर रहा है कि उनके यहाँ से किंग का रूल खत्म हो जाए और उनके यहाँ पर you know एक इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी या इलेक्टेड गवर्नमेंट स्टैब्लिश हो जाए, तो सबने तो इसको सपोर्ट किया होगा। लेकिन इस रिपब्लिक का कोई खास स्वागत लोगों के द्वारा किया नहीं गया। रीजन क्या है, क्यों आखिर इस रिपब्लिक को अच्छे से स्वागत नहीं किया गया? कई बार यह सवाल आता है कि Weimar Republic was not received well by its own people, क्यों, वाई? ये सवाल डायरेक्टली बन जाता है कि Weimar Republic was not received well by its own people, why, क्यों नहीं की गई? तो उसके कुछ कारण है, पॉइंट्स सुनते हुए चलना।
पहली चीज, युद्ध में हारने के बाद जर्मनी को जो टर्म्स एक्सेप्ट करने के लिए फोर्स किया गया और वीमर रिपब्लिक ने जिन टर्म्स को एक्सेप्ट किया, लोग उससे बहुत ज्यादा नाखुश थे। ध्यान से सुनना, जो पीस ट्रीटी की गई, देखो युद्ध खत्म होने के बाद ना एक शांति समझौता किया जाता है। पीस ट्रीटी कहां की गई? ट्रीटी ऑफ वर्साइल। ये जो ट्रीटी ऑफ वर्साइल की गई थी ये अपने आप में बहुत ही ह्यूमिलिएटिंग थी। ह्यूमिलिएटिंग मतलब बहुत ही ज्यादा असम्मानजनक थी और दूसरी ज्यादा बहुत ज्यादा हार्श थी जर्मनी के ऊपर। क्या किया गया? जर्मनी ने जो आसपास की कंट्रीज पे कब्जा किया हुआ था उससे वो कंट्रीज छीन ली गई। दूसरा पॉइंट, जर्मनी ने क्या जो आसपास की कंट्रीज पर कब्जा किया हुआ था, कॉलोनीज जो बनाई हुई थी आसपास के क्षेत्रों को कब्जा करके, वो उससे छीन ली गई। उसकी एरिया में जो उसकी टेंथ ऑफ इट्स पॉपुलेशन, उसकी पॉपुलेशन का दसवां हिस्सा उससे छीन लिया गया जो उन एरियाज में रह रहे थे। उसकी तेरह परसेंट खुद की टेरिटरीज छीन ली गई, तेरह percent of its own territories were taken away. उसका 75% आयरन और 26% कोल फ्रांस को दे दिया गया, पोलैंड को दे दिया गया और डेनमार्क को दे दिया गया और लिथुआनिया को दे दिया गया। अलाइड पावर्स ने नेक्स्ट काम क्या किया? अलाइड पावर्स ने जर्मनी को डीमिलिटराइज कर दिया। मतलब क्या, आप जर्मनी के पास कोई भी हथियार नहीं होंगे। उसकी सत्ता को कमजोर करने के लिए जर्मनी से उसकी सारी you know army या you know उसके जो आर्म्ड पावर थी वो सब उससे छीन ली गई। और जर्मनी के ऊपर क्या लगा दिया गया? War guilt clause. Very important, war guilt clause. ये क्या था? What was this war guilt clause? कि भाई इस युद्ध को लड़ने का या ये इस युद्ध का जो पूरा you know, जिम्मेदार है वो जर्मनी है। जर्मनी को इकलौता जिम्मेदार ठहरा दिया गया इस पूरे युद्ध का। ऑल्दो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर सभी कंट्रीज ने लड़ा था, लेकिन उसकी पूरी जिम्मेदारी किसके ऊपर थोप दी गई? जर्मनी के ऊपर। और क्या बोला गया कि जर्मनी रिस्पॉन्सिबल था इस पूरे युद्ध का, और इस युद्ध के अंदर जो भी डैमेज हुआ है, जो भी डैमेज हुआ है, जो भी हमारा लॉस हुआ है, उस सब की क्षतिपूर्ति जर्मनी करेगा। Now don't you think was it too harsh on Germany? आपने उसका टेरिटरी छीन लिया, आपने उनके you know natural resources छीन लिया, आपने उनकी पॉपुलेशन छीन ली, आपने उनकी जमीन छीन ली और वॉर गिल्ट क्लॉज ऊपर से उनके ऊपर डाल दिया। जर्मनी को छह बिलियन, छह बिलियन पाउंड अब चुकाना है अलाइड कंट्रीज को। जर्मनी को क्या बोला गया? जर्मनी को फोर्स किया गया कि अब वो छह बिलियन पाउंड कंपनसेशन पे करेगा, क्षतिपूर्ति के तौर पे पे करेगा किसको? अलाइड कंट्रीज को, कि उन कंट्रीज में युद्ध के कारण जो भी लॉस हुआ उसकी क्षतिपूर्ति केवल और केवल जर्मनी करेगा। सेवेंथ पॉइंट, ठीक है। उसके अलावा, उसके अलावा अलाइड आर्मीज ने क्या किया? जर्मनी का जो राइनलैंड का इलाका है, राइनलैंड का इलाका कौन सा है कि वो इलाका है जहां पे बहुत सारे रिसोर्सेज हैं। लुक एट दिस, ये राइनलैंड का इलाका दिख रहा है, ये वो इलाका है जो बहुत ही ज्यादा रिसोर्स रिच है, ये बहुत ही ज्यादा रिसोर्स रिच है। पहले ये पूरा इलाका जर्मनी के कब्जे में हुआ करता था, देख रहे हो। बाद में क्या हुआ, जर्मनी से ये इलाका छीन लिया गया, ये इलाका छीन लिया गया, उसकी पॉपुलेशन उससे छीन ली गई, बात समझ रहे हो, उससे ये इलाके फ्रांस के द्वारा छीन लिए गए। उसके अलावा ये जमीन उससे छीन ली गई, लीग ऑफ नेशंस ने उनसे जमीन छीन ली और ये डीमिलिटराइज जोन की यहाँ पर अब कोई भी वेपन्स या कुछ भी चीजें नहीं होंगी। और आगे चलकर राइनलैंड को भी फ्रांस और बाकी कंट्रीज छीन लेती हैं। अब मेरी बात समझना, इनके पास जो भी नेचुरल रिसोर्सेज हैं वो इन्हीं जगहों पर हैं, इनकी जो भी इंडस्ट्रीज हैं वो इन्हीं जगहों पर हैं। अगर आप उनसे वही इलाका छीन लेंगे तो कैसे ये अपनी लाइफ को सस्टेन कर पाएंगे? जब ये काम ही नहीं कर पाएंगे, पैसे ही नहीं कमा पाएंगे, तो लोन कैसे पे करेंगे? बात समझे? तो बाकी लोगों को क्या लगा कि भाई it is because of Weimar Republic. ये पूरी ट्रीटी एक्सेप्ट किसने करी थी? ये ट्रीटी एक्सेप्ट करी थी वीमर रिपब्लिक ने। तो लोगों ने क्या कहा कि ये वीमर रिपब्लिक की गलती है कि उन्होंने इतनी हार्श ट्रीटी को एक्सेप्ट किया, उनको एक्सेप्ट ही नहीं करनी चाहिए थी इस ट्रीटी को, हम युद्ध को जारी रहने देते, राइट। लेकिन आपने ये ट्रीटी को एक्सेप्ट करके हमारी जिंदगी बर्बाद कर दी। अब सोचो ना, जर्मनी को अगर लोन पे करना है तो वो पैसे किससे लेगा? अपने लोगों से। अब लोगों को जॉब मिल ही नहीं रही है तो वो टैक्स कहां से देंगे? टैक्स नहीं देंगे तो जर्मनी का लोन पे कर पाएगा? जर्मनी लोन पे नहीं कर पाएगा तो दूसरी कंट्रीज उसको फोर्स करेंगी, फोर्स करेंगी, जर्मनी तब भी नहीं पे कर पा रहे तो उससे उसके एरिया छीनना शुरू करेंगी, उसकी इंडस्ट्रीज छीनना शुरू करेंगे, उसके नेचुरल रिसोर्सेज छीनना शुरू करेंगे। बात समझे कि भाई मैंने एक घर लोन पे लिया है और ये घर के कागज बैंक के पास हैं, बैंक ने कहा कि जब आप लोन चुका दोगे हम घर के कागज आपको लौटा देंगे, लेकिन मैं लोन नहीं चुका पाया तो वो मुझे फोर्स करेंगे कि नहीं लोन दो, लोन दो। एक पॉइंट आएगा जब मैं लोन नहीं दे पाऊंगा तो वो मेरे घर को बेचकर सारे पैसे अपने पास रख लेंगे। सेम काम बाकी कंट्रीज ने करना शुरू किया कि जर्मनी के ऊपर ये जो वॉर गिल्ट क्लॉज लगाया गया था जिसके चलते उसको सारा लोन पे करना था, क्षतिपूर्ति के लिए सारा पैसा पे करना था, अब जर्मनी वो पे नहीं कर पाएगा आगे चल के, जिसके चलते क्या होगा, जर्मनी के एरियाज उनसे छीन लिए जाएंगे और अल्टीमेटली जर्मनी की हालत बहुत ज्यादा खराब हो जाएगी। और लोग इस सब की गलती किसको दे रहे हैं? वीमर रिपब्लिक को। क्यों? क्योंकि ये ट्रीटी किसने साइन की थी? ये ट्रीटी किसने साइन की थी? ट्रीटी ऑफ वर्साइल। ये treaty of Versailles, treaty of Versailles ये किसने साइन की थी सर? वीमर रिपब्लिक ने। किसके साथ? अलाइड पावर्स के साथ। Weimar Republic and allied power, allied power के साथ। बात समझे? बिल्कुल सही सर। अब ऑब्वियस सी बात है कि युद्ध का जो इफेक्ट होता है वो कुछ अच्छा नहीं होता है। युद्ध से हमेशा केवल और केवल लॉस होता है और माना जाता है कि यूरोप के अंदर एंड जर्मनी के अंदर युद्ध के दो प्रकार से लॉस हुए। एक साइकोलॉजिकल लॉस, भाई इंसान का you know हम साइकोलॉजिकली बहुत थक चुके होते हैं युद्ध से, अपने आसपास केवल you know bombing, गोलीबारी सुनकर डर डर में जीवन जीकर, और दूसरा फाइनेंशियल लॉस। तो पर्टिकुलरली इफेक्ट क्या हुए उसके? साइकोलॉजिकल और फाइनेंशियल लॉस। इस युद्ध से पहले यूरोप बहुत अमीर कॉन्टिनेंट होता था और यूरोप क्या करता था, दूसरी कंट्रीज को लोन देता था क्योंकि यूरोप के पास बहुत पैसा था। लेकिन अगर आप ध्यान से देखेंगे तो जो ये युद्ध लड़ा गया है इसमें मैक्सिमम यूरोपियन कंट्रीज ही इन्वॉल्व हैं। अगर आप फर्स्ट वर्ल्ड वॉर को भी देखेंगे तो मैक्सिमम कंट्रीज जो इसमें इन्वॉल्व हैं वो यूरोपियन ही है। कौन कौन सी? Germany, Austria Hungary, Ottoman Turkey, उसके अलावा फ्रांस, इटली, रशिया का कुछ हिस्सा। तो मैक्सिमम जितनी भी कंट्रीज हैं, इवन ब्रिटेन, ये सब क्या है? ये सब सर यूरोप में ही स्थापित है। सिर्फ एक कंट्री को अगर छोड़ दिया जाए अमेरिका, तो वो यूरोप से दूर था, बाकी सारी कंट्रीज यूरोप और उसके आसपास ही लोकेटेड थी, थी sir. Germany, Austria, Hungary, Ottoman Turkey, Britain, France, Italy, Russia. बिल्कुल सही सर। अब चूँकि पूरा युद्ध यूरोप के अंदर ही हुआ है तो ऑब्वियस सी बात है जिस इलाके में युद्ध होता है उसका डिस्ट्रक्शन सबसे ज्यादा होता है। युद्ध से पहले यूरोप बहुत ही एक रईस कॉन्टिनेंट था, कॉन्टिनेंट ऑफ क्रेडिटर। क्रेडिटर समझते हो ना, जो लोन देता है उसके पास बहुत पैसा था। वॉर के बाद यूरोप किसमें बदल गया? कॉन्टिनेंट ऑफ डेप्टर्स। डेटर्स समझ रहे हो, जिनके ऊपर अब लोन है, जिनके ऊपर खुद के ऊपर पैसों का बहुत भार है, जिनके ऊपर खुद के ऊपर अब बहुत ज्यादा you know ऋण है। ऋण समझते हो ना, उधार है, जिनको बहुत सारा पैसा चुकाना है। ये सब क्यों हुआ? युद्ध के कारण। ये सब क्यों हुआ? युद्ध के कारण। और अल्टीमेटली इन सब का प्राइस किसे पे करना था? ये नई वीमर रिपब्लिक को। कि पूरा दोष, गलती किसकी थी? गलती राजा करके गया। The infant Weimar Republic was being made to pay for the sins of the old empire. पुराने एम्पायर के जो पाप थे उसके लिए किसको पे करना पड़ रहा था? वीमर रिपब्लिक को। भाई पाप कौन करके गया? राजा करके गया। युद्ध किसने लड़ा? राजा ने लड़ा। युद्ध की शुरुआत किसने की? जर्मनी के राजा ने। हाँ, वो तो चला गया। अब है कौन रियलिटी में? वीमर रिपब्लिक। तो जो भी लॉस है, जो भी you know डेट है, जो भी कुछ उनके ऊपर भार है, सब किसको पे करना पड़ रहा है? सर वीमर रिपब्लिक को। और अल्टीमेटली गालियाँ भी किसको पड़ रही हैं? सर वीमर रिपब्लिक को, कि ये सारी वीमर रिपब्लिक की गलती है, राइट right? लोगों के मन में ये गुस्सा है, लोगों के मन में ये you know बहुत ज्यादा क्रोध है कि भाई हमारे ऊपर वॉर गिल्ट क्लॉज लगाया गया। वो तो चलो ठीक है, हमारा नेशनल लेवल पर ह्यूमिलिएशन किया गया, हमारे सम्मान को छीन लिया गया, जर्मनी के लोगों से उनकी जमीनें छीन ली गई, उनका सम्मान छीन लिया गया। लोगों के अंदर इस चीज को लेकर बहुत गुस्सा है। लोग इस चीज से बिल्कुल भी खुश नहीं है कि हमें पे करना पड़ रहा है इस युद्ध के लिए। और इसके कारण क्या हो रहा है? जर्मनी की पूरी इकोनॉमी खराब हो रही है, क्रिपल्ड। क्रिपल्ड मतलब वीक हो रही है, कमजोर हो रही है उनकी इकोनॉमी। क्यों? क्योंकि उनको कंपेंसेशन पे करना पड़ रहा है। वीमर रिपब्लिक को सपोर्ट कौन कर रहे थे? वीमर रिपब्लिक को सपोर्ट कर रहे थे सोशलिस्ट, कैथोलिक्स, सोशलिस्ट, कैथोलिक्स और डेमोक्रेट्स। सेकेंड चैप्टर में हमने पढ़ा था ना, सोशलिस्ट, कैथोलिक्स, डेमोक्रेट्स कौन थे जो ये मानते थे कि नहीं भाई एक इलेक्टेड गवर्नमेंट होना जरूरी है और किसी भी देश का जो रूलर है वो इलेक्टेड होना चाहिए। तो ये तो खुश थे कि वीमर रिपब्लिक आ गया, चलो ठीक है, लोगों के हाथ में सत्ता है, लोगों के हाथ में पावर है। लेकिन क्या बाकी लोग, कॉमन लोग, ये लोग वीमर रिपब्लिक को सपोर्ट कर रहे हैं? नहीं। तो वीमर रिपब्लिक के ऊपर तो अटैक हो ही रहे हैं, प्लस उनके जो सपोर्टर हैं लोग उनके ऊपर भी अटैक कर रहे हैं over the period of time. कौन अटैक कर रहा है? कंजर्वेटिव्स, जो बोलते थे कि नहीं मोनार्की ज्यादा बेटर थी, क्योंकि अगर मोनार्की होती तो ये वॉर गिल्ट क्लॉज को कभी एक्सेप्ट नहीं करते, वो ट्रीटी ऑफ वर्साइल को कभी भी एक्सेप्ट नहीं करते।
और इन लोगों को क्या कहा जाता था? सोशलिस्ट, वीमर रिपब्लिक, कैथोलिक्स और डेमोक्रेट्स को क्या कहा जाता था? इनको उपहास उड़ाते हुए इनको बोला जाता था नवंबर क्रिमिनल्स। याद रखना, किसको नवंबर क्रिमिनल्स बोला जा रहा है? सर वीमर रिपब्लिक को, सोशलिस्ट को, कैथोलिक्स को, डेमोक्रेट्स को नवंबर क्रिमिनल बोला जा रहा है कि नवंबर में जो क्राइम हुआ है ना जर्मनी के साथ, ये क्राइम इन्हीं लोगों ने किया है, ये वीमर रिपब्लिक ने ये क्राइम किया है और इसी क्राइम का जो बोझ है हम उठा रहे हैं और इसी का पैसा हम पे कर रहे हैं। यही माइंडसेट आगे चल के आपको देखने को मिलेगा कि hitler के राइज का कारण बनता है। और दूसरी चीज भाई, युद्ध के बाद, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद यूरोपियन सोसाइटी और पॉलिटी के अंदर बहुत से बदलाव हुए। सोल्जर्स को सिविलियन से ऊपर रखा जाने लगा। मेरी बात समझना, आम लोगों से ज्यादा ऊपर रखा जाने लगा सोल्जर्स को। जब युद्ध चल रहा था तो लोग सोल्जर्स के बारे में सुनते थे और बोलते थे वाह भाई वो वहां पर युद्ध लड़ रहे हैं, कितने ब्रेव हैं, कितनी you know बेहतरीन लड़ाइयां लड़ रहे हैं, इतने टाइम से उन्होंने अपने देश को बचा कर रखा हुआ, अपने देश को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, अपने देश के लिए लड़ाइयां लड़ रहे हैं। बात समझ रहे हो? पॉलिटिशियंस और पब्लिसिस्ट ने क्या बोलना शुरू किया कि भाई बहुत जरूरत है कि एक आदमी अग्रेसिव हो, स्ट्रांग हो और मैस्कुलाइन हो। मीडिया ट्रेंच लाइफ को ग्लोरीफाई कर रही है। ट्रेंच लाइफ समझ रहे हो? What is trench life? ये इस सेंटेंस का क्या मतलब है? इस सेंटेंस का मतलब है कि बेसिकली क्या होता था कि जो युद्ध लड़े जाते थे ना, वो ऐसी छोटी-छोटी खाइयों के अंदर लड़े जाते थे। वो लोग क्या करते थे, आप कभी भी आप अगर फुटेज देखेंगे, कोई मूवी देखी होगी, तो वो लोग क्या करते थे, जमीन के अंदर ऐसे लंबे लंबे गड्ढे बना लेते थे, बहुत लंबे लंबे ऐसी टनल्स बना लेते थे और टनल्स में छुप कर अटैक करते थे। कई कई दिनों तक वो उन टनल्स में छुपे रहते थे ताकि जब आर्मी आए तो हम सडन अटैक कर दें उनके ऊपर, या बॉम्बिंग हो तो हम उससे बच सकें। बात समझ रहे हो? तो ट्रेंच लाइफ को ग्लोरीफाई कर रही है मीडिया की, देखो भाई सोल्जर्स ने जो लड़ाई लड़ी है वो ट्रेंच में कितनी महान जिंदगी जी रही थी, लेकिन सच में ऐसी हालत नहीं थी। सोल्जर्स से अगर कोई पूछे, सोल्जर्स से अगर कोई पूछे तो उनकी जिंदगी बहुत खराब थी, बहुत बुरी जिंदगी जी रहे थे। तो मतलब वॉर को देखो, आम लोग या पॉलिटिशियंस क्या बोल रहे हैं कि वॉर कंटिन्यू रहना चाहिए, वॉर सही चीज थी, हमें फिर से वॉर लड़ना चाहिए। वो सोल्जर्स को और प्रमोट कर रहे हैं, बोल रहे हैं नहीं और भी जर्मनी के लोगों को आगे आना है और इस युद्ध में पार्टिसिपेट करना है, हमें जर्मनी के नेशनल प्राइड को बचा कर रखना है, हमें उनको you know संभाल कर रखना है। वो उनको और ग्लोरीफाई कर रहे हैं। लेकिन रियलिटी क्या है, सोल्जर्स क्या सच में खुश थे? नहीं। Soldiers lived a miserable life, बहुत ही खराब जिंदगी उन्होंने जी थी ट्रेंचेस के अंदर। You know dead body पड़ी है, उन डेड बॉडी को चूहे खा रहे हैं उनकी नजरों के सामने, लेकिन फिर भी वो वहां से निकल नहीं सकते। क्यों? क्योंकि अगर निकले गए तो सामने वाली आर्मी जो छुप के बैठी है वो उनके ऊपर अटैक करेगी और वो मारे जाएंगे। उन्होंने अपने सामने अपने लोगों को मरते हुए देखा। Poisonous gas, enemy shelling, shelling का मतलब क्या होता है? बॉम्बिंग। उन्होंने एनिमी शेलिंग, पॉइजनस गैस को देखा, अपने लोगों को मरते हुए देखा। Witness their ranks reduce rapidly, their ranks reduce, ranks reduce का मतलब उनकी जो संख्या थी वो तेजी में रिड्यूस होती जा रही थी।
एक तरफ एग्रेसिव वॉर प्रोपेगेंडा कि नहीं भाई युद्ध लड़ना बहुत जरूरी था, और दूसरी तरफ कि भाई युद्ध क्यों लड़ना है, हमारे नेशन के प्राइड के लिए, हमारे नेशन के रिस्पेक्ट के लिए। ये सेंटर स्टेज बना दिया गया, ये बोला गया कि नहीं भाई हमें यही करना है। तो कंजर्वेटिव्स और डिक्टेटर्स ने क्या करना शुरू किया, उन्होंने कहा कि नहीं भाई अगर युद्ध युद्ध कंटिन्यू रहता और अगर हम और लड़ाई लड़ते तो शायद जर्मनी की ये हालत नहीं होती। कंजर्वेटिव्स कौन, जो राजा को सपोर्ट करते हैं, पुराने सिस्टम को सपोर्ट करते हैं। उन्होंने क्या करना शुरू किया, लोगों के मन में ये बात डालनी शुरू की कि भाई अगर युद्ध रहता हमारे नेशन की रिस्पेक्ट नहीं जाती, हम इस युद्ध को जीत जाते और ये जो वॉर गिल्ट क्लॉज हमारे ऊपर लागू किया गया है, जो टैक्स हमसे लिया जा रहा है वो टैक्स हमको नहीं पे करना पड़ता। इट इज जस्ट बिकॉज कि ये रिपब्लिक आ गई है, डेमोक्रेसी आ गई है, इसलिए हम आपको बोलते थे कि रिपब्लिक और डेमोक्रेसी एक कमजोर फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है। क्यों? क्योंकि वो अपनी रिस्पेक्ट के लिए लड़ना नहीं जानते हैं, क्योंकि उनको पता नहीं है कि अपनी रिस्पेक्ट के लिए कैसे हमें आवाज उठाना है, कैसे उसके लिए लड़ाई लड़नी है। अगर यहीं पर इनकी जगह कोई राजा या कोई डिक्टेटर होता तो शायद ये वॉर गिल्ट क्लॉज या वर्साइल ट्रीटी नहीं साइन होती। तो वो लोगों के अंदर ये बात डालना शुरू कर रहे हैं। कौन? कंजर्वेटिव और डिक्टेटर्स, डिक्टेटरशिप्स। क्या बोल रहे हैं कि भाई अगर ये चीज हमारे यहां पर होती तो डेफिनेटली हम वॉर गिल्ट क्लॉज कभी भी एक्सेप्ट नहीं करते और हमारे जर्मनी का जो सम्मान हमसे छीना गया है वो सम्मान हमसे कभी नहीं छीना जाता। बात समझे? और अल्टीमेटली यूरोप के अंदर जो डेमोक्रेसी और रिपब्लिक की बात थी, लोगों को भी ये लगने लगा कि नहीं भाई डेमोक्रेसी यूजलेस है। अगर डिक्टेटरशिप या एक कोई स्ट्रॉन्ग सेंटर में कोई रूलर होता ना तो वो शायद कभी भी इस वॉर गिल्ट क्लॉज को एक्सेप्ट नहीं करता। इट इज जस्ट बिकॉज कि यहाँ पर डेमोक्रेसी स्टैब्लिश की गई, रिपब्लिक स्टैब्लिश की गई, उन्होंने इस you know system को एक्सेप्ट कर लिया। That is not a good thing, ये एक्सेप्ट नहीं होना चाहिए। तो और लोगों के मन में भी ये बात आनी शुरू हो गई। कंजर्वेटिव्स ने जो कोशिश की लोगों को वो कन्विंस करने में you know fully successful हो गई कि हाँ भाई हमें एक स्ट्रॉन्ग सेंट्रल रूलर चाहिए, ये डेमोक्रेसी या रिपब्लिक नहीं चाहिए हमें, हमें एक स्ट्रॉन्ग सेंट्रल फिगर चाहिए जो अपने देश की प्राइड, अपने देश की रिस्पेक्ट को वापस लेकर आए और हमें युद्ध में जिता कर ये जो आपके ऊपर पूरा भार है लोन भरने का वो हमारे ऊपर से हटा दे। अब इसी बीच में क्या हो रहा है, Political radicalism, पॉलिटिक्स में बहुत से मेजर बदलाव हो रहे हैं और सेम टाइम पे economic crisis चल रहा है जर्मनी के अंदर। वीमर रिपब्लिक, वीमर रिपब्लिक का बर्थ तो हुआ, लेकिन उसी टाइम पे आपको पता है कि सेम टाइम पे 1918 में, इफ यू रिमेंबर, 1918 में यूएसएसआर या रशिया में क्या चल रहा है sir, February revolution, October revolution, socialism का राइज हो रहा है, हो रहा है सर। तो वीमर रिपब्लिक के अपोजिशन में एक पार्टी स्टैब्लिश हुई, एक लीग स्टैब्लिश हुई जिसको बोला गया स्पार्टासिस्ट लीग। स्पार्टासिस्ट लीग, ये स्पार्टासिस्ट लीग क्या थी? जैसी बोल्शेविक पार्टी बनाई गई थी ना रशिया के अंदर, जिसने सत्ता गवर्नमेंट को हटाकर सारी सत्ता अपने हाथ में ले ली थी, वैसी एक लीग जर्मनी के अंदर बनना शुरू हो रही थी which was called Spartacist league. और इसका भी वही एम था कि हम वीमर रिपब्लिक को हटा के सारी सत्ता अपने हाथ में ले लेंगे। बात समझ रहे हो? इसके इसके मेंबर्स कौन थे? इन्होंने जर्मनी के अंदर सोवियत्स बनानी शुरू की। सोवियत समझते हो ना, ग्रुपिंग वर्कर्स की, नाव चलाने वालों की स्टैब्लिश की गई।
अब बर्लिन के अंदर क्या डिमांड हो रही है कि भाई हमें एक सोवियत स्टाइल गवर्नमेंट चाहिए, जैसी गवर्नमेंट सोवियत यूनियन में है वैसी ही सोवियत यूनियन वाली गवर्नमेंट हमें जर्मनी के अंदर भी चाहिए। अब इसका अपोजिशन ऑब्वियसली बात है कौन लोग करेंगे, जो वीमर रिपब्लिक को सपोर्ट कर रहे हैं, जैसे सोशलिस्ट, डेमोक्रेट्स और कैथोलिक्स। इन्होंने क्या डिसाइड किया कि नहीं भाई हम सोशलिस्ट को आगे नहीं बढ़ने देंगे, आई मीन कम्युनिस्ट को आगे नहीं बढ़ने देंगे और हमें इनको हटाने की जरूरत है। ये लोग वीमर में मिले और इन्होंने डिसाइड किया कि नहीं हम जर्मनी को रिपब्लिक ही रहने देंगे, हम कम्युनिस्ट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट या सोशलिस्ट गवर्नमेंट जो रशिया के अंदर आई है वैसी गवर्नमेंट जर्मनी के अंदर स्टैब्लिश नहीं होने देंगे। स्पार्टासिस लीग ने जब इसके अगेंस्ट में विद्रोह किया, मूवमेंट करने की कोशिश की, तो वीमर रिपब्लिक ने क्या किया, स्पार्टासिस लीग को पूरी तरीके से नष्ट कर दिया, उनको पूरी तरीके से you know तहस नहस कर दिया। जो युद्ध में लड़ने सोल्जर गए थे उनको वापस बुलाकर एक आर्मी बनाई और स्पार्टासिस लीग को पूरी तरीके से तहस नहस कर दिया। और यही वो टाइम था, यही वो टाइम था। इस फोर्स को क्या बोला गया, फ्री कॉप्स। वीमर रिपब्लिक ने जो फोर्स का इस्तेमाल किया उसको बोला गया फ्री कॉप्स। ये वो सोल्जर्स थे जो युद्ध लड़ने गए थे, तो उनकी मदद से स्पार्टासिस लीग को हटा दिया गया, खत्म कर दिया गया, ताकि रशिया में जैसी गवर्नमेंट आई वैसी गवर्नमेंट जर्मनी में ना आ पाए। अब ऑब्वियस सी बात है कि यही वो टाइम था जब जर्मनी के अंदर दो ग्रुप्स आ गए, एक तरफ कम्युनिस्ट, कम्युनिस्ट पार्टी है ना, एक तरफ तो कम्युनिस्ट पार्टी और दूसरी तरफ वीमर रिपब्लिक। दूसरी तरफ कौन है, वीमर रिपब्लिक। तो कम्युनिस्ट वर्सेस सोशलिस्ट होना शुरू हो गया, कम्युनिस्ट वर्सेस सोशलिस्ट होना शुरू हो गया जर्मनी के अंदर। अब ऑब्वियस सी बात है कि इनके बीच में आपस में ही पॉलिटिकल लड़ाइयां चल रही हैं, तो आगे चलकर जब hitler का राइज होगा ना और वो सारी सत्ता को अपने हाथ में लेने की कोशिश करेगा, तो ये पार्टीज उसका विरोध कर ही नहीं पाएंगी। क्यों? क्योंकि ये आपस में लड़ रही हैं, सोशलिस्ट और कम्युनिस्ट आपस में लड़ रहे हैं। सोशलिस्ट क्या बोल रहे हैं कि हमारे यहाँ डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट होनी चाहिए जहां पे हर व्यक्ति इलेक्शन में वोट करे और फिर हम अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को चुने। कम्युनिस्ट क्या बोल रहे हैं, नहीं, लोगों के हाथ में ही सत्ता होना चाहिए, उनका जो लीडर है वो सत्ता को अपने हाथ में रखेगा और वो अपने हिसाब से सरकार चलाएगा, सेंट्रलाइज्ड गवर्नमेंट चलेगी, सारी सत्ता एक ही व्यक्ति के हाथ में होगी। इन दोनों के बीच में लड़ाइयां होनी शुरू हो गई और यही कारण है आप देखेंगे कि आगे चलकर जब hitler का राइज होगा तो ये कभी भी साथ में नहीं आ पाएंगे। बात समझे, ये कभी भी साथ में नहीं आ पाएंगे। अब इसी बीच में उन्नीस सौ तेईस में, 1923 में क्या होता है, जर्मनी की इकोनॉमी और ज्यादा खराब हो जाती है। होता क्या है, 1923 के इलाके में जर्मनी, जर्मनी ने जो भी कुछ युद्ध लड़ा था उसके पास खुद के पैसे नहीं थे। ऑब्वियसली जर्मनी भी इतना लंबा युद्ध लड़कर आया था तो उसने ऑलरेडी बहुत लोन लिए हुए थे युद्ध के दौरान, युद्ध लड़ने के लिए, और ऑब्वियस सी बात है कि उसको वो लोन तो लौटाना ही है, प्लस जो वॉर रेपरेशन है, वॉर रेपरेशन का मतलब क्या होता है, क्षतिपूर्ति। जो उसके ऊपर वॉर गिल्ट क्लॉज डाला गया ना, उसकी जो क्षतिपूर्ति करनी है उनको ये गोल्ड में प्ले करना है, पे करना है कि जितना उनके पास गोल्ड है वो गोल्ड उनको पे करना है बाहर की कंट्रीज को। अल्टीमेटली क्या हुआ, जर्मनी का गोल्ड रिजर्व खत्म हो गया। 1923 में जर्मनी ने मना कर दिया कि हम अब टैक्स, ये जो वॉर रेपरेशन है वो पे नहीं करेंगे, हम अब लोन वापस पे नहीं करेंगे क्योंकि वॉर में सिर्फ हमारी गलती नहीं थी। इस चीज से नाराज होकर फ्रांस ने क्या किया, फ्रांस ने उनके इंडस्ट्रियल एरिया रुड़ रुड़ के इलाके को अपने कब्जे में कर लिया। और रुड़ वो इलाका था जर्मनी का जहां पर सारी इंडस्ट्रीज थी जर्मनी के। फ्रांस ने उस इलाके को अपने कब्जे में कर लिया और बोला कि नहीं, तुम नहीं पैसा पे कर पा रहे ना, कोई बात नहीं, तुम्हारी इंडस्ट्रीज में हम काम करवाएंगे, प्रोडक्शन कराएंगे और उससे पैसा लेंगे। बात समझ रहे हो? जर्मनी ने कहा ले जाओ। जर्मनी ने कहा ठीक है, हम और पेपर करेंसी प्रोड्यूस करेंगे। अब देखो एक ही छोटी सी बात है ना, हमें भी लगता है कि सर अगर इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, पैसा बढ़ मतलब खत्म हो रहा है, इकोनॉमी में पैसा कम है, तो आप और पैसे छापो। पैसे छापने की मशीन तो हमारे पास है, जितना चाहे उतना छाप दें, लेकिन ऐसा नहीं होता है। पैसे की एक वैल्यू होती है, you know उसकी वैल्यू डिसाइड होती है कि आपके पास कितने रिसोर्सेज हैं, उससे वैल्यू डिसाइड होती है। से फॉर एग्जांपल मार्केट में बहुत पैसा आ जाए लेकिन प्रोडक्शन उतना हो नहीं रहा है, तो पैसे की वैल्यू गिरना शुरू हो जाएगी, पैसे की वैल्यू गिरना शुरू हो जाएगी, राइट। तो वैल्यू बनाने के लिए मार्केट में जितना सामान है उतना ही पैसा होना चाहिए, तभी उसकी वैल्यू बनी रहेगी। अदरवाइज पैसा बहुत ज्यादा हो गया, सामान बहुत कम है, तो पैसे की वैल्यू खत्म हो जाएगी। समझ रहे हो ना कि सामान बहुत ज्यादा है, अब तुमने सारा सामान ले लिया, पैसे का क्या वैल्यू है? कुछ नहीं, सबके पास उतना पैसा है, तो उसका कोई वैल्यू ही नहीं रह गया ना। तो पैसे की वैल्यूएशन उस तरीके से नहीं होती है। पैसे की वैल्यूएशन होती है कि आपकी इकोनॉमी में जितना सामान है उतना ही पैसे का वैल्यू होना चाहिए। अब जर्मनी में सामान तो है नहीं, लेकिन उन्होंने पैसा अंधे में प्रिंट करना शुरू कर दिया। जर्मनी ने क्या बोला? जर्मनी ने क्या बोला कि भाई हम पेपर करेंसी को और ज्यादा से ज्यादा अब प्रिंट करेंगे। रेकलेसली का मतलब बिना रुके। इतना पैसा मार्केट में आ गया कि धीरे धीरे करके जर्मनी की जो करेंसी थी, जर्मन मार्क, जर्मनी की करेंसी क्या थी पहले बच्चे? जर्मन मार्क, याद रखना इस चीज को। What was the currency of Germany? German mark. German mark की वैल्यू गिरने लग गई बहुत तेजी से। अप्रैल में एक यूएस डॉलर कितने के इक्वल था? चौबीस हजार जर्मन मार्क के बराबर। जुलाई में वही हो गया तीन लाख तिरपन हजार मार्क के बराबर एक यूएस डॉलर, और अगस्त में वो हो गया छियालीस लाख इक्कीस हजार मार्क के बराबर होता था एक US dollar. You can understand कि एक यूएस डॉलर के बदले में छियालीस लाख इक्कीस हजार मार्क्स पे करने पड़ेंगे। अब आप सोचो कि अब कॉमन सामान कितना महंगा हो गया होगा। आई मीन एक कॉमन सामान को अगर आपको लेना है तो उसका प्राइस कितना बढ़ गया होगा, और आप कार्ट में पैसे भर भर कर लेकर आ रहे हैं, बात समझ रहे हैं, कार्ट में पैसे भर भर कर लेकर आ रहे हैं। वैल्यू, मार्क की जो वैल्यू है वो इतनी बुरी तरीके से गिरी कि भाई सामान का जो प्राइस है वो बहुत तेजी से बढ़ गया। और एक इमेज हमें देखने को मिलती है कि लोग एक ब्रेड का टुकड़ा लेने के लिए you know घोड़े गाड़ी में पैसा भर भर कर लेकर आ रहे हैं कि ये लो भाई पैसा ले लो। क्यों? क्योंकि प्राइस ही बहुत गिर गया ना भाई। समझ रहे हो ना कि भाई अभी एक पेन दस रुपए का मिलता है, लेकिन अब मेरे पास बहुत करेंसी है तो ऑब्वियसली इसका प्राइस भी बढ़ेगा। बात समझ रहे हो ना? तो भाई अब यही पेन सौ रुपए का मिल रहा है, अब पैसे और ज्यादा है इकोनॉमी में तो यही पेन एक हजार रुपए का मिल रहा है। क्यों? क्योंकि इसकी वैल्यू घटती जा रही है ना। अब यही पेन दस हजार रुपए का मिल रहा है, क्यों? क्योंकि ऑब्वियसली बहुत करेंसी है मार्केट में, तो उसकी वैल्यू घट गई तो दस हजार रुपए का मिल रहा है। बात समझ रहे हो ना?
I hope you are getting. इस सिचुएशन को बोला जाता है हाइपर इन्फ्लेशन। जब इन्फ्लेशन या महँगाई बहुत ज्यादा बढ़ जाती है या you know चीजों के दाम बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं तो उसको बोला जाता है हाइपर इन्फ्लेशन। अब कुल मिला के क्या ऐसे में जर्मनी अपना लोन पे कर पाएगा? नहीं सर। इन सभी के बीच में 1924, 1919 से लेकर 1930 के बीच में हमें देखने को मिलता है कि इकलौती ऐसी कंट्री जिसकी इकोनॉमी बहुत अच्छे से ग्रो कर रही थी, इट वाज अमेरिका। इकलौती कंट्री जिसकी इकोनॉमी बहुत अच्छे से ग्रो कर रही थी, इट वाज अमेरिका। क्यों अमेरिका क्यों? मैंने आपको दिखाया, ये सारी कंट्रीज यूरोप में थी, उन सबकी इकोनॉमी खराब है, बिल्कुल है। इकलौती कंट्री जो यूरोप के बाहर थी वो कौन सी थी? अमेरिका। अब अमेरिका में युद्ध का उतना कुछ इंपैक्ट नहीं पड़ा, तो अमेरिका की इकोनॉमी बहुत अच्छी चल रही थी। अमेरिका ने क्या कहा कि ठीक है भाई चलो, देखो भाई जर्मनी के पास पैसे नहीं है, आप उनको ऐसे पुश करते रहेंगे, एक पॉइंट आएगा जब वो कुछ भी पे नहीं कर पाएँगे, तो ऐसा उनको पुश करने का तो कोई सेंस है नहीं। हमें क्या कोशिश करनी है कि पहले जर्मनी के अंदर प्रोडक्शन तो हो, जर्मनी पैसे कमाए तो तब तो वो पे कर पाएगा। तो अमेरिका आगे आया और अमेरिका ने क्या कहा कि ठीक है हम पूरे यूरोप को लोन देते हैं कि यूरोप ग्रो कर सके। क्यों? क्योंकि अमेरिका में अच्छे खासे पैसे आ रहे थे, अमेरिका अच्छा खासा ग्रो कर रहा था। तो अमेरिकन ने क्या डिसाइड किया कि भाई ठीक है हम जर्मनी और बाकी के यूरोप की हेल्प करेंगे। जर्मनी यूरोप की हेल्प करने के लिए और जर्मनी की हेल्प करने के लिए अमेरिकन ने एक प्लान इंट्रोड्यूस किया which was called Dawes plan. Dawes plan को इंट्रोड्यूस किया था चार्ल्स जी दावेस ने। ये एक अमेरिकन इकोनॉमिस्ट थे। 1924 में इस प्लान को इंट्रोड्यूस किया गया। इस प्लान के तहत क्या डिसाइड किया गया कि ठीक है भाई जर्मनी को जो वॉर लोन पे करना था वो उससे हटा देते हैं और जर्मनी की इकोनॉमी को ग्रो करने देते हैं। ठीक है, उन्होंने जितना पे कर दिया इट्स ओके, अब जर्मनी से हम दोबारा से लोन नहीं लेते हैं। अमेरिका ने क्या डिसाइड किया कि भाई देखो अमेरिका अच्छा खासा ग्रो कर रहा था, अमेरिका के लोगों के पास बहुत पैसे थे, तो अमेरिका के लोगों ने वो पैसे क्या किए, इन्वेस्ट करने शुरू किए। अमेरिकन पीपल ने क्या करे, पैसे इन्वेस्ट करने शुरू किए। ठीक है, अमेरिका के लोगों ने पैसे इन्वेस्ट करने शुरू किए स्टॉक्स के अंदर। अमेरिका के लोगों ने पैसे क्या करने शुरू किए, बैंक्स में रखने शुरू किए। अब अमेरिका की सरकार ने क्या किया, इन्हीं पैसों का इस्तेमाल करके लोन देना शुरू किया। किसको लोन देना शुरू किया, किसको, यूरोपियन कंट्रीज को, यूरोप की कंट्रीज को, यूरोपियन कंट्रीज को, एक प्लान के तहत जिसका नाम था दावेस प्लान। अब यूरोपियन कंट्रीज जब इस पर रिटर्न पे करेंगी तो ये रिटर्न वो अपने लोगों को पे कर सकते थे, तो लोगों के पास और पैसा आएगा। बिल्कुल सही सर। ये प्लान इंट्रोड्यूस किया गया था 1924 में, जिसको कहा गया चार्ल्स दावेस, चार्ल्स जी दावेस के द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया था दावेस प्लान। और इसका क्या काम था कि भाई रेपरेशन की जो कॉस्ट है, जो रेपरेशन का इनकम है, जो रेपरेशन का मनी है, जो क्षतिपूर्ति का पैसा जर्मनी को पे करना है, उसको कम कर दिया गया। और क्या बोला गया कि हम जर्मनी को लोन देंगे और बाकी यूरोपियन कंट्रीज को भी लोन देंगे ताकि वो दोबारा से ग्रो कर सकें। ठीक है sir, everything was going absolutely good. America के लोन के दिए हुए पैसों से 1924 से 1928 के बीच में यूरोप की इकोनॉमी ठीक ठाक हो गई। लेकिन ये कुछ ही दिनों का you know एक मिराज था ये।
जर्मनी में जो इन्वेस्टमेंट हो रहे थे और जो भी डेवलपमेंट होना शुरू हुआ इस दौरान, वो सब कैसे हो रहा था? सर, वो सब हो रहा था लोन के कारण। वो लोन कौन दे रहा था? यूएसए या अमेरिका। लेकिन उन्नीस सौ उनतीस में क्या होता है, मेरी बात सुनना, उन्नीस सौ उनतीस में क्या होता है, 1929 में क्या होता है, उनका जो स्टॉक मार्केट था ना, उसको वॉल स्ट्रीट एक्सचेंज कहा जाता है। उनका जो स्टॉक मार्केट है उसको वॉल स्ट्रीट एक्सचेंज बोलते हैं। बेसिकली लोग जहां पर पैसा लगाते हैं ना, तो शेयर मार्केट जैसे हमारे यहाँ का है, भारत का शेयर मार्केट, तो इनका वॉल स्ट्रीट एक्सचेंज था। उन्नीस सौ उनतीस में क्या होता है, 24 अक्टूबर या अक्टूबर के आसपास, अक्टूबर उन्नीस सौ उन्नीस में ये अफवाह फैलनी शुरू होती है कि जिन भी लोगों ने पैसे का इन्वेस्टमेंट किया हुआ है उन सबके पैसे डूब जाएंगे। लोगों ने एक दिन के अंदर ही, माना जाता है 24 अक्टूबर के अंदर ही लोगों ने मार्केट से पूरा पैसा खींच लिया। समझ रहे हो, उन्होंने मार्केट से पूरा पैसा वापस ले लिया। मतलब लोगों ने जो इन्वेस्टमेंट किए हुए थे, बैंक्स में जो पैसे डाले हुए थे, वो सब पहुंच गए कि हमें हमारा पैसा लौटाओ। अब ये जो इन्वेस्टेड पैसा है या जो बैंक को पैसा दिया गया था, ये क्या बैंक के पास है? नहीं है सर, बैंक ने तो उसे लोन में दिया हुआ है। किसको? यूरोपियन कंट्रीज को। अब एक चेन शुरू हो गई, मेरी बात समझना। मैं एक व्यक्ति हूं, मैंने अपना पैसा बैंक को दिया हुआ था, ठीक है, बैंक ने वो पैसा किसी और व्यक्ति को दिया हुआ था लोन में। अब मैं बैंक के पास पहुंच गया कि मुझे मेरा पूरा पैसा चाहिए, तो बैंक के पास तो पैसा है नहीं। बैंक ने इस व्यक्ति से कहा कि भाई हमने तुम्हें जो लोन दिया था वो लोन लौटाओ। अब ऑब्वियस सी बात है, इस बंदे ने पैसा रखा हुआ है क्या, इसने भी तो इन्वेस्ट कर दिया है, तो क्या बैंक इसको पैसा पे कर पाएगा? नहीं, जो कुछ था बैंक ने पे कर दिया, बाकी जो कुछ नहीं था खत्म। इससे सारा पैसा वापस छीन लिया गया एक ही झटके में, ये अपना पूरा पैसा लेकर चला गया। अब इस कंट्री का जो भी डेवलपमेंट हो रहा था वो लोन से हो रहा था। समझो ये जर्मनी है, अब जर्मनी से तो अमेरिका ने पूरा पैसा वापस ले लिया, जर्मनी क्या पूरा पैसा एक दिन में वापस कर पाएगा? भाई सपोज हमने किसी बैंक से लोन लिया गाड़ी खरीदने के लिए और हमने क्या बोला कि भाई हम आपको लोन एक साल के अंदर चुका देंगे। अब भाई बैंक ने जो पैसा दिया मैंने तो उससे गाड़ी खरीद ली, अब सडनली बैंक चार महीने बाद आ जाए और बोले कि हमें पूरा पैसा लौटाओ, तो हम दे पाएंगे क्या? नहीं, हमने गाड़ी बेच दी, जो कुछ पैसा था वो लौटा दिया, लेकिन फिर भी पूरा पैसा नहीं लौटा पाए, दिक्कत तो हुई। सेम व्यवस्था हुई कहां पर? यूरोप के अंदर। क्या अमेरिका ने जो लोन यूरोप को दिया होता, सडनली उसने पूरा लोन वापस खींच लिया। क्यों? क्योंकि अमेरिका के लोगों ने पैसे वापस मांगने शुरू कर दिए कि भाई हमने अफवाह सुनी है हमारे पैसे डूब जाएंगे, तो आप हमें हमारे पैसे लौटाइए। नाउ लिसन टू दिस, ध्यान से सुनना। वॉल स्ट्रीट एक्सचेंज क्रैश हो गया 1929 में। लोगों को यह डर था कि प्राइसेस गिर जाएंगे, हमारे पैसे डूब जाएंगे। लोगों ने क्या किया, लार्ज स्केल में अपने शेयर्स को बेच दिया। अब शेयर्स को बेचा तो पैसे वापस मांगे। एक सिंगल दिन के अंदर 24 अक्टूबर के अंदर 13 मिलियन शेयर बेचे गए, 130 लाख शेयर बेचे गए। अल्टीमेटली इससे क्या हुआ, इसी से शुरुआत हुई द ग्रेट इकोनॉमिक डिप्रेशन की। द ग्रेट इकोनॉमिक डिप्रेशन, पूरे दुनिया की इकोनॉमी, पूरे दुनिया की जो अर्थव्यवस्था जो अमेरिका के लोन पर चल रही थी, अब वो टूट गई। अब जर्मनी के पास पैसे ही नहीं है लौटाने के लिए, तो उनका जो पूरा कंट्री चल रहा था वो इसी लोन से चल रहा था। अब इसने लोन वापस ले लिया तो जो कुछ था वो लोन लौटा दिया, लेकिन अब तो इनके पास पैसे ही नहीं बचे ना। पूरी दुनिया की अर्थव्यवस्था खत्म हो गई। समझ रहे हो? डोमिनो इफेक्ट समझते हो? डोमिनो इफेक्ट, डोमिनो इफेक्ट। वो आपने देखा होगा ना कि हम ऐसे लाइन बाय लाइन ऐसे छोटे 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 कार्ड्स जमाते हैं, फिर एक को गिराते हैं तो वो एक दूसरे के ऊपर टकरा टकरा के गिरते जाते हैं। सेम इफेक्ट यहाँ पर हो रहा है। अमेरिका के लोगों ने शेयर्स में पैसा इन्वेस्ट किया, बैंक्स में पैसा इन्वेस्ट किया, अमेरिका की बैंक ने वो लोन यूरोप को दिया, यूरोप ने वो पैसा इन्वेस्ट करके अपनी इकोनॉमी डेवलप की। अब लोगों ने पैसा मांगा तो बैंक ने यूरोप से पैसा मांगा, यूरोप से पैसा मांगा, यूरोप के पास पूरा पैसा नहीं है, तो ऑलमोस्ट जितना था वो सब लौटा दिया गया, बैंक ने बाकी पैसा लोगों को लौटा दिया। अल्टीमेटली क्या हुआ, पूरे यूरोप की इकोनॉमी खत्म हो गई, क्योंकि उनकी पूरी इकोनॉमी कैसे चल रही थी अमेरिका के लोन पर, और इसी को बोला गया द ग्रेट इकोनॉमिक depression. उन्नीस सौ उनतीस से लेकर 1932 के बीच में पूरी दुनिया की इकोनॉमी बहुत बुरी तरीके से इंपैक्ट हो गई थी। यूएसए की खुद की नेशनल इनकम बहुत बुरी तरीके से नीचे गिर गई थी, फैक्ट्रीज बंद हो गई थी, एक्सपोर्ट बंद हो गए थे, फार्मर्स को you know farmers के प्राइसेस बहुत बुरी तरीके से खराब हो गए थे। बात समझ रहे हो, लोगों ने अपने पैसे बैंक से वापस ले लिए थे, कई सारे बैंक्स तो बैंकरप्ट हो गए। बात समझ रहे हो, बैंकरप्ट का मतलब कि पैसे ही नहीं है उनके पास, कई सारे बैंक्स बैंकरप्ट हो गए। इन सभी के बीच में जो जर्मनी की इकोनॉमी थी, जो चार साल अच्छा खासा ग्रो करी थी, वो फिर से बुरी तरीके से टूट कर बिखर गई। 1932 तक आते आते इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन, इंडस्ट्रीज में जो प्रोडक्शन हो रहा था वो 40% तक गिर गया। वर्कर्स की जॉब उनसे छीन ली गई और या तो उनको बहुत कम वेजेस पे किए जा रहे हैं। अनएम्प्लॉयड लोगों की संख्या बहुत ज्यादा बढ़ गई। जर्मनी की लो-, जर्मनी की गलियों में लोग निकल कर आ पड़े हैं प्ले कार्ड पहनकर कि हमें कोई भी जॉब हो दे दो, बस हमें पैसे कमाने हैं, willing to do any work. अब अनएम्प्लॉयड यूथ रास्तों में बैठकर कार्ड्स खेल रहे हैं, चोरी चकारी कर रहे हैं, बुरी आदतें उनको लगना शुरू हो गई हैं। एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज की लाइंस पर बहुत लंबी लंबी लाइनें लग रही हैं, बहुत लोग भरे पड़े हैं। जैसे जैसे जॉब्स छिनती जा रही थी, यूथ क्रिमिनल एक्टिविटीज करता जा रहा था अल्टीमेटली। एंड आप देखने को मिलेगा कि जर्मनी की हालत बहुत बुरी तरीके से खराब हो चुकी थी। लोगों के मन में बहुत डर और दुविधाएं आनी शुरू हो गई थी, खासकर मिडिल क्लास के अंदर, मिडिल क्लास, सैलरीड एम्प्लॉयज और पेंशनर्स के अंदर, कि भाई उनकी सेविंग्स धीरे धीरे करके खत्म होती जा रही है। स्मॉल बिजनेसमैन या सेल्फ एम्प्लॉयड लोग जो थे उनको भी बहुत सफरिंग हुई और सबको डर बैठ गया कि अब हम प्रोलिटेरियनिज्म के नजदीक आ रहे हैं। प्रोलिटेरियनिज्म का मतलब क्या होता है? प्रोलिटेरियत का मतलब होता है गरीब आदमी। तो प्रोलिटेराइजेशन का मतलब क्या हुआ कि हम सब गरीब हो जाएंगे, हम सब बहुत निचले स्तर पर आ जाएंगे। अभी तक हमारी जो पैसे थे, सेविंग थी, सब खत्म हो गई और अब हम इकोनॉमिक सिचुएशन में सबसे निचले स्तर पर आ जाएंगे। बात समझ रहे हो? इन सब के बीच में ओनली ऑर्गेनाइज्ड वर्कर्स, जो ऑर्गेनाइज्ड वर्कर्स थे, जो गवर्नमेंट जॉब्स में थे, केवल वही लोग अच्छा खासा सस्टेन कर पा रहे थे, अदरवाइज सभी का बहुत बुरा हाल था। पीजेंट्स, किसान, लार्ज स्केल ऑफ किसान, उन, उनको बहुत इफेक्ट हुआ, उनकी प्राइसेस बहुत खराब हो गए, वो जो अनाज बेच रहे हैं उसकी प्राइसेस गिर गई हैं, उनका अनाज बिक ही नहीं रहा है। समाज में इतना सामान इकट्ठा हो गया है, मार्केट में इतना सामान इकट्ठा हो गया कि बिक ही नहीं पा रहा है क्योंकि लोगों के पास पैसा ही नहीं है। तो हमने जो सामान प्रोड्यूस किया वो एज it is पड़ा हुआ है, कोई रिटर्न ही नहीं मिल रहा है। लोग अपने बच्चों के पेट को नहीं भर पा रहे हैं, खुद खाना नहीं खा पा रहे हैं और अपने आप में वो बहुत दुखी हैं, बहुत व्यथित हैं।
इसी बीच में वीमर रिपब्लिक भी जर्मनी की हेल्प के लिए कुछ नहीं कर पा रहा था। Weimar Republic too was very fragile. Fragile का मतलब कमजोर, बहुत बिखरा हुआ। क्यों? इसके कुछ रीजन है। वीमर रिपब्लिक के कुछ इनहेरेंट डिफेक्ट से कुछ प्रॉब्लम थे जो उसको अनस्टेबल बनाता था। क्या रीजन है? पहला, प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन। प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन में बेसिकली क्या होता है बच्चे कि हर, अभी देखो ऐसा होता है कि इंडिया के अंदर हम लोग फॉलो करते हैं FPTP, first past the post system. ठीक है सर। इसमें क्या होता है कि बेसिकली हर पार्टी को जितने मेंबर वो खड़े करना चाहे कर सकती है, तो हर सीट पे भी वो मेंबर खड़े कर सकती है और इलेक्शन लड़वा सकती है। लेकिन प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन के अंदर क्या होता है, एक पार्टी केवल अपने उतने ही मेंबर्स को नॉमिनेट कर सकती है जितने उनको लास्ट टाइम वोट मिले थे। से फॉर एग्जांपल एक लाख वोट पर एक पार्टी एक कैंडिडेट को नॉमिनेट कर सकती है, तो किसी पार्टी को अगर साठ लाख वोट मिले हैं तो वो केवल दस मेंबर को नॉमिनेट कर सकती है, आई मीन साठ मेंबर को नॉमिनेट कर सकती है। हाँ सर। बाकी किसी पार्टी को केवल दस लाख वोट ही मिले तो केवल दस मेंबर को नॉमिनेट कर सकती है। अब इससे क्या होगा कि वो कभी भी मेजोरिटी नहीं गेन पकड़ पाएंगे ना। से फॉर एग्जाम्पल भारत में टोटल 545 सीट्स हैं लोकसभा में, तो भाई सरकार बनाने के लिए किसी भी पार्टी से लगभग 273 मेंबर सिलेक्ट होने चाहिए। मेजोरिटी क्या है? 273। लेकिन प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन में क्या हो रहा है कि आपको उतनी ही सीट्स अलॉट की जाती हैं जितने आपके वोट हैं। तो किसी पार्टी को 60 की गई, किसी को 70 की गई, किसी को 30 की गई, किसी को 50 की गई, किसी को 100 की गई, किसी को 150 की गई। अब इसमें क्या हो रहा है, क्या कोई एक सिंगल पार्टी 273 पर पहुंच पा रहा है? नहीं। तो क्या करना पड़ेगा, कई सारी पार्टीज को साथ में आना पड़ेगा, तब जाकर वो 273 दिखा पाएंगे और सरकार बना पाएंगे। Same thing is written here. This made achieving a majority by any one party near impossible task. इसके कारण क्या हुआ, कोलिशन बनने लगी। जब कई सारी पार्टीज मिलकर सरकार बनाती हैं तो उसको बोला जाता है कोलिशन। कोलिशन सरकार बनने लगी। लेकिन कोलिशन सरकार क्या मजबूत होती है? अब इन पार्टीज के बीच में आपस में लड़ाइयां होने लगती हैं, सरकार गिरा देते हैं। दूसरा डिफेक्ट था आर्टिकल 48। पहला डिफेक्ट क्या है? प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन। पहला दिक्कत क्या है? प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन। दूसरा क्या है? आर्टिकल 48। आर्टिकल 48 क्या करता है? प्रेसिडेंट को बहुत सारी पावर दे देता है कि प्रेसिडेंट जब चाहे देश के अंदर इमरजेंसी लागू कर सकता है और लोगों के राइट्स और you know basic rule को हटा सकता है अपनी मर्जी से। आप देखेंगे कि विद इन अ शॉर्ट स्पैन, बहुत छोटे से वक्त में वीमर रिपब्लिक के अंदर 20 अलग-अलग सरकारें बनी जो लगभग केवल 240 दिन तक चली। टोटल 240 दिन में 20 सरकारें बनी। कैन यू इमेजिन? एक पूरा साल भी नहीं चल पाई, 240 दिन के अंदर 20 अलग-अलग सरकारें बनी। रीजन क्या था? आर्टिकल 48 के कारण कि प्रेसिडेंट हर बार सरकार गिरा देता, इमरजेंसी लागू कर देता, बोलता नई सरकार बनाओ, फिर सरकार गिरा देता, फिर बोल देता नई सरकार बनाओ। और अल्टीमेटली क्या हुआ, इन सब के बीच में वीमर रिपब्लिक लोगों की जरूरतों को, लोगों की प्रॉब्लम्स को सॉल्व नहीं कर पाया। लोगों का कॉन्फिडेंस खत्म हो गया था डेमोक्रेसी के ऊपर, और अब उन्होंने डिमांड करनी शुरू कर दी कि भाई फिर से या तो किंगशिप लाओ या डिक्टेटरशिप लाओ। तो इसी बीच में अब जब hitler का राइज होगा तो क्या लोग उसको सपोर्ट करेंगे? करेंगे सर। क्यों? क्योंकि रिपब्लिक गवर्नमेंट या डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट को वो ऑलरेडी देख चुके थे और वो किसी काम की थी क्या? No sir, it was completely useless, it was completely useless. और इन्हीं सिनेरियोज के बीच में से राइज होता है किसका? सर hitler का। ऑल these situations या all these scenarios ultimately led to the rise of Hitler to power. अब मेरी बात समझना, इसी क्राइसिस के बैकग्राउंड में जो economic crisis, political crisis, social crisis चल रहा है, इसी के बीच में राइज होता है hitler का। hitler का जन्म बेसिकली 1889 ऑस्ट्रिया में हुआ था। hitler ने अपना आम जीवन पॉवर्टी में बिताया था, गरीबी में बिताया था। जब पहला वर्ल्ड वॉर हुआ तो hitler ने आर्मी को ज्वाइन किया और वो as a messenger, as a messenger वो उस आर्मी के अंदर काम करता था, ठीक है। आगे चल के वो कॉर्पोरल बना और युद्ध के दौरान माना जाता है कि उसको चोट भी लगी, उसको कई सारे मेडल्स भी मिले। युद्ध के दौरान एक बार वो घायल भी हो गया था और उसको ब्रेवरी के कई सारे मेडल मिले। तो मतलब जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर लड़ा जा रहा था, hitler भी उस आर्मी का हिस्सा था, उस जर्मन आर्मी का हिस्सा था। जब जर्मनी को युद्ध में हारा हुआ घोषित कर दिया गया और ट्रीटी ऑफ वर्साइल हुई तो hitler बहुत गुस्सा हुआ। hitler बहुत गुस्सा हुआ, उसने कहा कि भाई इतना युद्ध हम लड़े, इतनी हमने अपने जीवन खराब किया, अल्टीमेटली इस दिन के लिए कि हमें हारा हुआ घोषित कर दिया जाए। 1919 में उसने एक छोटा सा ग्रुप ज्वाइन किया जिसको बोलते थे जर्मन वर्कर्स पार्टी। उसने एक पार्टी ज्वाइन की which was called German Workers Party. आगे चलकर 1921 में वो उस पार्टी का लीडर बन गया और उसने, उसने उस पार्टी का नाम रखा National Socialist German Workers Party और आगे चलकर यही पार्टी कहलाई नाजी पार्टी। यही पार्टी क्या कहलाई? Nazi party, German Workers National National Socialist German Workers Party. आगे चलकर यही पार्टी कहलाई नाजी पार्टी। hitler का यह मानना था कि भाई मैं इस देश को ऊपर ले जा सकता हूं, तो hitler ने उसके लिए क्या किया, इलेक्शन भी लड़े और इनफैक्ट उसने कोशिश की कि मैं सत्ता को अपने हाथ में ले लूं। 1923 में hitler ने क्या कोशिश की कि मैं बर्लिन में घुसकर, बवेरिया और बर्लिन में घुसकर, बर्लिन क्या है, सेंटर ऑफ जर्मनी, वहां घुसकर पार्लियामेंट को हटाऊं और उसकी सत्ता अपने हाथ में ले लूं, लेकिन वो अनसक्सेसफुल रहा। जैसा कि यूएसए, सॉरी रशिया में हुआ था ना, जैसा कि बोल्शेविक्स ने किया था, सेम कोशिश hitler ने की बवेरिया के अंदर, बर्लिन के अंदर, लेकिन वो सक्सेसफुल नहीं रहा। उसको देश निकाला दे दिया गया, उसको अरेस्ट कर लिया गया, देशद्रोह के चलते उसको जेल में डाल दिया गया, देश निकाला दे दिया गया, बाद में उसको छोड़ दिया गया। अल्टीमेटली नाजी 1930 तक कुछ खास नहीं कर पाए। आपको देखने को मिलेगा कि जब ग्रेट डिप्रेशन आया, it was at that time, great depression के टाइम पे नाजीज को लगा कि ये सही टाइम है जब लोगों के बीच में हम अपना you know popularity gain कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि लोग वीमर रिपब्लिक को पसंद नहीं कर रहे हैं, वीमर रिपब्लिक का विरोध कर रहे हैं, तो हम इस पूरे टाइम पीरियड का इस्तेमाल करके अपनी पॉपुलैरिटी को बढ़ा सकते हैं, अपनी पॉपुलैरिटी को एक्सपांड कर सकते हैं। And trust me, this whole time will help us a lot. तो उन्होंने ग्रेट इकोनॉमिक डिप्रेशन के टाइम पे ही अपनी पोजीशन को बहुत स्ट्रॉन्ग किया जर्मनी के अंदर।
उन्नीस सौ उनतीस के बाद बैंक्स पूरी तरीके से खत्म हो गए, बिजनेसमैन बिजनेस खत्म हो गए, वर्कर्स अपनी जॉब को खो चुके थे, मिडिल क्लास गरीब होता जा रहा था। डेस्टिट्यूशन का मतलब गरीबी, दरिद्रता, एकदम गरीब हो जाना, एक्सट्रीम लेवल की गरीबी। इन सभी सिचुएशन के बीच में नाजी प्रोपेगेंडा उठकर आया और नाजीज ने क्या कहना शुरू किया कि भाई देखो, हम आपको इन सभी प्रॉब्लम से बचाएंगे, ये जो आपकी वीमर रिपब्लिक है इट्स यूजलेस, हम आपको इन सारी दिक्कतों से आजाद कराएंगे। तो इसका आपको इंपैक्ट भी देखने को मिलेगा। इकोनॉमिक डिप्रेशन से पहले 1928 में नाजी ने इलेक्शन लड़ा था, उनको कितनी, उनको कितने वोट्स मिले थे? सिर्फ 2.6% वोट्स। राइक्सटैग के अंदर, राइक्सटैग क्या है? जर्मन पार्लियामेंट, राइक्सटैग के अंदर उनको केवल 2.6% वोट मिले थे। लेकिन वहीं पर जब उन्होंने 1932 में इलेक्शन लड़ा तो वो सिंगल लार्जेस्ट पार्टी बनकर आए with 37% vote, single largest party with 37% vote, और उन्होंने अपनी सरकार बनाई। कब? 1932 में। They became the single largest party with 37% votes. In fact आपको देखने को मिलेगा कि सिर्फ यही कारण नहीं था, hitler एक पावरफुल स्पीकर भी था। मतलब ये तो एक कारण हुआ ही, लेकिन hitler की अपनी पर्सनैलिटी भी कहीं ना कहीं ऐसी थी कि वो लोगों को बहुत जल्दी you know अपने वो अपने बातों से लोगों को अपनी ओर कर लेता था। Hitler was a very powerful speaker. वो अलग-अलग रैलियां निकालता, अलग-अलग मीटिंग्स करता जहां पर लोगों को बहुत पावरफुल स्पीच देता कि भाई जर्मनी की हार जो है ये हमारे देश की हार है, हमारे देश के प्राइड की हार है, ये हमारे सेल्फ रिस्पेक्ट की हार है। अगर मैं इस जगह होता तो शायद मैं कभी जर्मनी को हारने नहीं देता, मैं युद्ध को कंटिन्यू रखता, ये हम लोगों की हार है। और ये इस कारण हुई क्योंकि वीमर रिपब्लिक आया, इस कारण हुई क्योंकि ये डेमोक्रेटिक रिपब्लिक आई। ये डेमोक्रेटिक रिपब्लिक अगर नहीं होती तो शायद जर्मनी कभी हारता नहीं। एंड सी, जर्मनी हारा वो तो ठीक है, लेकिन पूरा जर्मनी के हार का दोष, मतलब युद्ध का हार का दोष हमारे ऊपर डाल दिया गया, पूरे युद्ध का दोष हमारे ऊपर डाल दिया गया। आपसे पैसे लिए जा रहे हैं, आपको कितना गरीब कर दिया है अपने ही देश के अंदर, आपके रिसोर्सेज आपसे छीन लिए गए हैं। लोगों के अंदर आक्रोश और गुस्सा आता है। hitler ऐसी कई सारी रैलियां करता, hitler ऐसी कई सारी रैलियां करता, वो लोगों को बोलता कि मैं एक स्ट्रांग नेशन बनाऊंगा जिस पर कभी कोई दोबारा आंख उठाकर नहीं देख पाएगा, मैं लोगों को उनकी खोई हुई रिस्पेक्ट वापस दिलाऊंगा, मैं लोगों को जस्टिस वापस दिलाऊंगा। वर्साइल ट्रीटी के चलते जो हमारी जर्मनी का रिस्पेक्ट हमसे छीन लिया गया है, वो रिस्पेक्ट मैं लोगों को वापस दिलाऊंगा, मैं लोगों को एम्प्लॉयमेंट दूंगा, उनको काम दूंगा, ठीक है, हमारे यूथ को एक सिक्योर फीचर दूंगा, फ्यूचर दूंगा। और ये जो बेसिकली उसने क्या बोला कि जो कॉन्स्पिरेसी चल रही है ना, ये पूरी दुनिया ने मिलकर हमारे अगेंस्ट में कॉन्स्पिरेसी की है। कॉन्स्पिरेसी का मतलब समझते हो ना, षड्यंत्र रचा है। मैं इस षड्यंत्र को तोड़ूंगा और जर्मनी को वापस एक सुपर पावर बनाऊंगा। He promise to weed out all foreign influence and resist all foreign conspiracy against Germany. कि जितना भी फॉरेन इन्फ्लुएंस या फॉरेन कंट्रोल हमारी धरती के ऊपर है उनको मैं हटा के निकाल के बाहर फेंक दूंगा और उनकी जो षड्यंत्र चल रहा है हमारे खिलाफ मैं उसको भी खत्म कर दूंगा। hitler ने एक नई स्टाइल ऑफ पॉलिटिक्स करनी शुरू की।
राइट। उसको समझ आया कि मुझे लोगों के सामने अपनी सत्ता को दिखाना पड़ेगा, मुझे लोगों को इकट्ठा करना पड़ेगा, अलग-अलग सिंबल्स का इस्तेमाल करना पड़ेगा, अलग-अलग रिचुअल्स का इस्तेमाल करना पड़ेगा, राइट। नाजीज ने बहुत बड़ी-बड़ी रैलियां निकालनी शुरू की, पब्लिक मीटिंग्स करनी शुरू की। अब देखो ना होता क्या है, आप 10 लोगों के पास गए, 10 लोगों से आप, 10 लोगों के मुंह से आप एक ही नाम सुन रहे हैं कि नहीं भाई बीजेपी अच्छी, बीजेपी अच्छी, तो एक पॉइंट आएगा आप भी मानने लग जाएंगे बीजेपी अच्छी। तो इन्होंने बड़े स्केल पे, लार्ज स्केल पे प्रोपेगेंडा करने शुरू किए, लार्ज स्केल पे मीटिंग्स करनी शुरू की, डेमोन्स्ट्रेशन करने शुरू की, ताकि लोगों को दिखाएं कि देखो कितनी जनता हमारे साथ है, ताकि जो लोग अभी भी इवन नाजीज को सपोर्ट नहीं कर रहे हैं वो भी नाजीज को सपोर्ट करने लग जाएं। लोगों के अंदर यूनिटी डेवलप करनी शुरू की कि भाई hitler इज जर्मनी, hitler को जर्मनी की तरह प्रेजेंट किया जाने लगा। स्वास्तिक का इस्तेमाल किया गया, रेड बैनर्स के साथ स्वास्तिक का सिंबल यूज किया जाता, नाजी सल्यूट यूज किया जाता, ठीक है, अप्लॉज, तालियां बजाने के तरीके hitler के सामने, ये सब डेवलप होने शुरू हुए। और अल्टीमेटली ये सब क्या दिखाता कि hitler कितना ज्यादा पावरफुल है। अल्टीमेटली इन सभी ने मिलकर, नाजीज ने क्या किया, hitler को मसीहा की तरह प्रेजेंट किया कि यही हमारे रक्षक हैं, यही हमारे मसीहा हैं और यही वो व्यक्ति हैं जो जर्मनी में आए हैं हमारे लोगों को बचाने के लिए, राइट। और अल्टीमेटली लोग इतना दुखी थे, लोग इतना परेशान थे कि उनको सच में इस बात पर भरोसा हो गया और लोगों के मन में ये इमेज बन गई कि नहीं, hitler ही हमारा मसीहा है, hitler ही हमें बचाएगा, hitler ही हमें, you know, हमारी डिग्निटी, हमारी रिस्पेक्ट हमें वापस लौटाएगा, हमारी प्राइड हमें वापस लौटाएगा और हमें एक अच्छा जीवन, एक अच्छी जिंदगी हमें लाकर वापस लौटाएगा। अब वापस आते हैं 1932, मैंने आपको अभी बताया था ना, दो स्लाइड नीचे, 1932 में नाजी पार्टी लार्जेस्ट पार्टी बनी 37 वोट्स के साथ, 37% वोट्स के साथ, ऑब्वियस सी बात है। अब देखो भाई, जो पार्टी सेंटर में इलेक्शन जीतती है वो अपना क्या चुनती है, प्राइम मिनिस्टर, है ना। तो बेसिकली सेम तरीके से जर्मनी के अंदर उसको बोलते थे चांसलर, चांसलर जैसे हमारे यहाँ प्राइम मिनिस्टर होता है ना, वैसे वहां होता था चांसलर। अब नाजी पार्टी चूंकि इलेक्शन जीत गई थी तो उस टाइम पे जो प्रेसिडेंट थे 1932 में, जो प्रेसिडेंट थे 30 जनवरी 1933 में जो प्रेसिडेंट थे, प्रेसिडेंट हिंडनबर्ग, उन्होंने क्या किया, उन्होंने hitler को इनवाइट किया और क्या बोला, हम आपको चांसलरशिप दे रहे हैं बिकॉज आपकी पार्टी इलेक्शन जीती है, now you are becoming the chancellor. Chancellor क्या है? Highest position in the cabinet of ministers. Prime minister cabinet of ministers में highest position, chancellorship cabinet of ministers में हाईएस्ट पोजीशन, वो hitler को दी गई। और इस टाइम तक आते आते Nazism एक बहुत बड़ी आइडियोलॉजी बन चुका था, लोग नाजीज को बहुत लार्ज स्केल में सपोर्ट करना शुरू कर दिए थे। और नाजीज ने इवन कंजर्वेटिव्स को भी मना लिया था। कंजर्वेटिव्स कौन? जो राजा के सपोर्टर, पुरानी आइडियोलॉजी के सपोर्टर, कि भाई आप hitler को सपोर्ट करो, he will definitely do the good for the country. तो उन्होंने भी नाजीज को सपोर्ट करना शुरू कर दिया था। अब जब hitler के पास पावर आई 1933 में, अब वो आया अपने असली रूप में, उसने धीरे धीरे कर कर रिपब्लिक को तोड़ना शुरू किया। Hitler set out to dismantle the structure of democratic rule. Democratic rule को उसने तोड़ना शुरू किया।
माना जाता है जर्मन पार्लियामेंट में सडनली कहीं से आग लग गई फरवरी में और उससे पूरी बिल्डिंग जल गई, सारे पेपर जल गए। इसी के बीच में hitler ने एक रूल पास किया। डिक्री का मतलब समझते हो? फायर डिक्री रूल। उसने एक डिक्री पास की 28 फरवरी 1933 पे और क्या बोला कि लोगों की सिविल राइट्स मैं उनसे छीन रहा हूं, जैसे फ्रीडम ऑफ स्पीच। उसने क्या बोला कि मैं लोगों की सिविल राइट्स उनसे छीन रहा हूं, उनके फंडामेंटल राइट्स उनसे छीन रहा हूं, क्योंकि पार्लियामेंट में आग लग गई है, सारे डॉक्यूमेंट जल गए हैं, तो देश का पॉलिटिक्स अभी थोड़ा सा हिला हुआ है, तो मैं चाहता हूं सभी लोग अपने घरों में रहें और उनके पास अभी freedom of speech, freedom of press, freedom of assembly सब कुछ उनसे छीन लिया गया। उसके बाद उसने क्या किया, उसके दूसरे एनिमी कौन थे? कम्युनिस्ट। उसने कम्युनिस्ट को पकड़ पकड़ कर मारना शुरू किया, कम्युनिस्ट को पकड़ पकड़ कर गैस चैम्बर या कॉन्सेंट्रेशन चैम्बर में भेजना शुरू किया और उनको वहां पर मारना शुरू किया। मारा जाता है, माना जाता है, माना जाता है कि 6808 अरेस्ट फाइल्स, ठीक है, ये एक शहर था डुसेलडॉर्फ, डुसेलडॉर्फ नाम का एक शहर था, वहां से कुछ 7000 लोग, 6808 लोग गायब हुए थे। उनकी फाइल्स में से देखा गया तो उसमें से 1400 लोग, उसमें से लगभग 1400 लोग, 1440 लोग तो केवल कम्युनिस्ट थे और उन सबको मार दिया गया, उनमें से कोई भी नहीं बचा। और आगे चलकर जब नाजीज के द्वारा, you know, जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर खत्म हुआ और लिस्ट बनाई गई, तो नाजीज ने 52 प्रकार के ग्रुप्स के लोगों को मारा था। 52 अलग अलग group of people were killed, अलग अलग type of people were killed, और उनमें से एक थे communist. Can you understand? 52 group of people, जैसे ज्यूज, जिप्सीज, पोल्स, कम्युनिस्ट, तो उस तरीके में 52 total group of people were there जिनको मारा गया था, और उनमें से एक ग्रुप था कौन? सर कम्युनिस्ट। बात समझ रहे हो? अल्टीमेटली वो दिन आ गया जब hitler ने सारी सत्ता अपने हाथ में ले ली। 3 मार्च 1933, 1933 एक फेमस एक्ट पास किया गया which was called enabling act. 3 March 1933 एक फेमस एक्ट पास किया गया which was called enabling act. और इस एक्ट के बाद क्या हुआ? जर्मनी में डिक्टेटरशिप स्थापित कर दी गई। जर्मनी में डिक्टेटरशिप स्थापित कर दी गई। hitler को सारी पावर दे दी गई और पार्लियामेंट को साइडलाइन कर दिया गया। सारी पॉलिटिकल पार्टी, सारे ट्रेड यूनियंस को डिसबैंड कर दिया गया और सिर्फ नाजी पार्टी इकलौती पार्टी बची जर्मनी के अंदर। और पूरी इकोनॉमी, पूरे देश, पूरे आर्मी, पूरी जुडिशरी, पूरी मीडिया के ऊपर किसका कब्जा है? सिर्फ और सिर्फ hitler का। तो it was the enabling act 3 March 1933, जिसके बाद hitler ने जर्मनी के अंदर डिक्टेटरशिप स्थापित कर दी। डिक्टेटरशिप समझते हो ना, तानाशाही, तानाशाही स्थापित कर दी जर्मनी के अंदर। 3 मार्च 1933 इनेबलिंग एक्ट, याद रखना है, ये बहुत जरूरी है, ठीक है। अब जब hitler ने सारी सत्ता अपने हाथ में ले ली तो धीरे-धीरे करके उसने समाज के ऊपर कंट्रोल करने के लिए स्पेशल फोर्सेस सेटअप करनी शुरू की, स्पेशल पुलिस फोर्सेस सेटअप करनी शुरू की कि जो भी लोग या जो भी पॉलिटिकल you know groups हैं जो hitler का विरोध करें उनको पकड़कर कॉन्सेंट्रेशन कैंप्स में भेज दिया जाए और उनको मार दिया जाए। जैसे आप देखेंगे कि उन्होंने स्पेशल सर्वेलांस और सिक्योरिटी फोर्सेस स्थापित करनी शुरू की कंट्रोल स्थापित करने के लिए, और एक ऐसी सोसाइटी बनाने के लिए जैसी hitler चाहता था कि सब लोग उसकी बात सुने, सब लोग उससे डरें। ऑलरेडी एक एग्जिस्टिंग रेगुलर पुलिस तो थी ही ग्रीन यूनिफॉर्म में, और एक ऐसे जिसको स्टॉर्म ट्रूपर्स कहा जाता था। उसके अलावा एक और फोर्स, स्पेशल फोर्स सेटअप की गई जिसको गेस्टापो कहा जाता था, सीक्रेट स्टेट पुलिस, एसएस कहा जाता था। ये प्रोटेक्शन स्क्वाड होती थी, क्रिमिनल पुलिस और एक सिक्योरिटी सर्विस एसडी प्रेजेंट की गई। इन सब फोर्सेस को एक्स्ट्रा पावर्स दी गई कि आपको जैसे ठीक लगे, आपको जैसा अच्छा लगे, आप लोगों को कंट्रोल कीजिए, लोगों को पकड़िए, लोगों को जेल में डालिए, इवन मारना पड़े तो उनको मारिए, जो करना है कीजिए, लेकिन सभी लोगों को आप एकदम रिस्ट्रिक्टेड करके रखेंगे। अब कोई भी hitler के अगेंस्ट में आवाज नहीं उठा सकता है। अब लोगों को गेस्टापो टॉर्चर सेल्स में you know रखा जा सकता था, उनको कंसंट्रेशन कैंप्स में भेजा जा सकता था और जब चाहे तब उनको अरेस्ट किया जा सकता था बिना किसी लीगल नोटिस के, और इवन देश निकाला भी दिया जा सकता था। धीरे धीरे करके पुलिस फोर्सेस ने एकदम बर्बरता से अपनी you know शक्ति और अपनी पावर दिखानी शुरू की। और इम्प्यूनिटी, इम्प्यूनिटी का मतलब क्या, इम्प्यूनिटी का मतलब क्या होता है? इम्प्यूनिटी का मतलब होता है बेशर्मी, बिना किसी शर्म, बिना किसी लगाव के उन्होंने अपनी पावर का इस्तेमाल करना शुरू किया। Reconstruction, अब hitler ने जो प्रॉमिस किया था कि मेरे आने के बाद मैं इकोनॉमी को वापस से डेवलप करूंगा, क्या वो ऐसा कर पाया? हाँ, इनिशियली आप कह सकते हैं कि hitler ने वो डेवलपमेंट किया। hitler ने इकोनॉमिक डेवलपमेंट की जिम्मेदारी अपने इकोनॉमिस्ट जेलमर शैश को दी। He is a famous name, Hjalmar Schacht. Hjalmar Schacht को ये you know जिम्मेदारी सौंपी गई कि अब आपको पूरी जर्मनी का इकोनॉमिक डेवलपमेंट करना है। कैसे किया जाएगा? जर्मनी की जितनी भी इंडस्ट्रीज है उनको डेवलप कीजिए और उनके अंदर एम्प्लॉयमेंट देना शुरू कीजिए कि राज्य पैसा लगाएगा, इंडस्ट्रीज डेवलप करेगा, उसमें प्रोडक्शन करवाएगा और उसमें जो जर्मनी का यूथ है उसको एम्प्लॉयमेंट दिया जाएगा। State funded work creation programme किए गए और माना जाता है कि इन्हीं से जर्मन सुपर हाईवेज और आगे चलकर वॉक्सवैगन का जो प्रोजेक्ट है वो इसी टाइम पे शुरू हुआ था। फॉरेन पॉलिसी में भी hitler ने बहुत तेजी से बदलाव करने शुरू किए। hitler ने पहले तो क्या किया, लीग ऑफ नेशंस को त्याग दिया 1933 में। बेसिकली होता क्या है, 1921-22 के आसपास फॉर्मेशन होता है एक लीग का which was called League of Nations. League of Nations, ये लीग ऑफ नेशंस क्या थी, जैसे आज यूनाइटेड नेशन है ना, वैसे ही वर्ल्ड वॉर वन के खत्म होने के बाद लीग ऑफ नेशंस बनाई गई थी। लीग ऑफ नेशंस बनाने का रीजन क्या था कि हम एक प्लेटफॉर्म बना रहे हैं पूरी दुनिया में, एक पूरी वर्ल्ड गवर्नमेंट बना रहे हैं जिसमें सारी कंट्रीज की जो गवर्नमेंट है उसकी हिस्सेदारी रहेंगी, सारी कंट्रीज की गवर्नमेंट उसमें पार्टिसिपेट करेंगी और आगे कभी दोबारा दूसरा विश्व युद्ध ना हो उसको टालने के लिए ये बनाया गया था कि कंट्रीज आपस में बात करके इशू सुलझा लें रादर देन वॉर लड़ने से। तो जर्मनी भी उस लीग ऑफ नेशन का हिस्सा था, लेकिन 1933 में hitler ने लीग ऑफ नेशन को छोड़ दिया।
राइनलैंड याद आ रहा है ना, जो उनसे छीन लिया गया था 1936 में, उसको वापस ले लिया। ऑस्ट्रिया और जर्मनी जो दूसरी कंट्रीज ने उससे वापस छीन लिया था, उनको वापस अपने साथ जोड़ दिया 1938 में, under the slogan one people one empire one leader. ठीक है, उनको वापस से अपने साथ जोड़ दिया। उसके बाद वो जर्मनी स्पीकिंग सडेटलैंड, चेकोस्लोवाकिया ने जो सडेटलैंड नदर्न जर्मनी का जो इलाका था अपने कब्जे में किया हुआ था, उसको आजाद कराया और धीरे धीरे करके पूरी कंट्री पर कब्जा स्थापित करना शुरू किया। बेसिकली 1918 में जो इलाके जर्मनी से छीन लिए गए थे, hitler ने उन इलाकों को वापस जीतकर जर्मनी के साथ जोड़ना शुरू किया। सिर्फ इतना ही नहीं, अब जर्मनी के बाहर जाकर भी वो कई सारे इलाकों को कब्जा करने की कोशिश कर रहा है। और इन सब चीजों का कॉन्फिडेंस hitler को आया कहां से? The unspoken support of England. England ने इन सब के बीच में कभी भी जर्मनी या hitler को रोकने की कोशिश नहीं की, क्योंकि इंग्लैंड को ऐसा लगता था कि वर्ल्ड वॉर वन के बाद जर्मनी के साथ बुरा व्यवहार हुआ है, जर्मनी के साथ हमने कुछ ज्यादा ही बुरा बर्ताव कर दिया था। तो उन्होंने कभी भी hitler को रोकने की नहीं की कोशिश की और ऑब्वियसली रोका नहीं तो वो काइंड ऑफ एक सपोर्ट ही था। तो hitler ने उस चीज का और जमकर फायदा उठाया और केवल ही केवल जर्मनी के अंदर नहीं, जर्मनी के बाहर भी कई सारे इलाकों को उसने अपने कब्जे में कर लिया। hitler यहां पर नहीं रुका, hitler ने दोबारा से डिसआर्मामेंट, याद है ना कि अब जर्मनी की जो कंट्रीज हैं वो अपने साथ आर्म्स नहीं रख सकती हैं, वो अपने साथ वेपन्स नहीं रख सकते हैं। hitler ने कहा कि नहीं, अब अपनी कंट्री के अंदर हम दोबारा से आर्म्स एंड अम्यूनिशंस रखना शुरू करेंगे, हम आर्मी को दोबारा से स्थापित करना शुरू करेंगे और एक बहुत स्ट्रॉन्ग आर्मी बनाएंगे। ऑल्दो उनके इकोनॉमिस्ट जेलमर शेस ने इस चीज के लिए मना किया, लेकिन ऑब्वियस सी बात है जर्मनी के अंदर डरपोकों के लिए कोई जगह नहीं थी। ये कहकर जेलमर शेश को निकाल दिया गया। क्यों? जेलमर शेश ने क्या कहा कि भाई अगर आप इन सब चीजों पे फोकस करेंगे, आप दोबारा से अस्त्र शस्त्र पर फोकस करेंगे तो जर्मनी की इकोनॉमी के लिए जो पैसा चाहिए वो हमारे पास सफिशिएंट नहीं बचेगा। लेकिन जेलमर शेश को क्या बोला गया कि भाई सावधान या डरपोकों की जरूरत नहीं है, जेलमर शेश को बाहर फेंक दिया गया, निकाल दिया गया देश से। hitler ने क्या डिसाइड किया कि भाई ठीक है, मेरे पास रिसोर्सेज नहीं है, कोई बात नहीं, मैं दूसरी कंट्रीज को जीतूंगा और उनके रिसोर्सेज को अपने कब्जे में लेकर आऊंगा। Hitler chose war as the way out of the approaching economic crisis. Resources कैसे इकट्ठे होंगे? दूसरी कंट्रियों को जीतकर, टेरिटरी का एक्सपांशन कर कर। सितंबर 1939 में hitler ने पोलैंड पर कब्जा किया और यही वो टाइम था जिसके बाद शुरू हो गया वर्ल्ड वॉर टू। इसी के साथ वर्ल्ड वॉर टू शुरू हो गया फ्रांस और इंग्लैंड के साथ। सितंबर 1940 में एक ट्राइपार्टाइट पैक्ट साइन किया गया। सितंबर 1940, 1940 में ट्राइपार्टाइट का मतलब क्या हुआ? तीन पार्टियों के द्वारा एक पैक्ट साइन किया गया। किसके बीच में? जर्मनी, इटली और जापान के बीच में कि हम सेकेंड वर्ल्ड वॉर साथ में लड़ेंगे, सेकेंड वर्ल्ड वॉर साथ में लड़ेंगे। जर्मनी के अलग अलग इलाकों में hitler के अंडर गवर्नमेंट स्थापित कर दी गई और उन सभी को सेकेंड वर्ल्ड वॉर का हिस्सा बना लिया गया। और 1940 तक आते आते hitler अपनी पावर में सबसे ऊपर था। This is the area.
ठीक है, ये सडेटलैंड जो चेकोस्लोवाकिया के कब्जे में था उसको उन्होंने वापस लिया। फिर पोलैंड पर कब्जा किया, जिसके चलते बाद में यूएसएसआर ने और फ्रांस और इंग्लैंड ने अटैक कर दिया। hitler, बाकी सब तो ठीक था, hitler ने एक गलती क्या कर दी, hitler ने 1941 में आवेश में आकर यूएसएसआर पर अटैक कर दिया। और जैसे ही उसने यूएसएसआर पर अटैक किया, माना जाता है कि उसकी सबसे बड़ी गलती थी। क्यों? अगर आप जर्मनी को देखेंगे तो ये रहा जर्मनी, ये रहा फ्रांस, ये रहा ब्रिटेन, यूनाइटेड किंगडम है, बिल्कुल है सर, और ये रहा यूनियन सोवियत यूएसएसआर। अब जर्मनी बीच में बीच में फंसा हुआ, ये रहा वेस्टर्न इलाका, ये रहा ईस्टर्न इलाका। जर्मनी जब यहां पर यूएसएसआर से लड़ने गया तो यहां से यूके और फ्रांस ने अटैक कर दिया। अब जर्मनी पे ऊपर दोनों तरफ से अटैक हो गया और जर्मनी बीच में फंस गया। और माना जाता है कि यह सबसे बड़ा ब्लंडर था hitler का, सबसे बड़ा ब्लंडर था hitler का। वो क्या करना चाहता था? वो ईस्टर्न इलाकों को अपने कब्जे में करना चाहता था। वो चाहता था कि हम एक ऐसा लिविंग स्पेस बनाएं जहां पर सिर्फ और सिर्फ जर्मन्स रह रहे हो और उनको खाने की सारी व्यवस्था मिलती रहे। इसी के चलते उसने 1941 पर 1941 में क्या किया, 1941 में उसने आवेग में आकर सोवियत यूनियन पर अटैक कर दिया। और माना जाता है कि ये hitler का सबसे ऐतिहासिक ब्लंडर था। क्यों? क्योंकि अब जर्मनी जो है दोनों साइड से घिर गया, वेस्टर्न साइड से ब्रिटिश और फ्रेंच और ईस्टर्न साइड से सोवियत आर्मीज। सोवियत आर्मीज ने बुरी तरीके से जर्मनी को हराया, बुरी तरीके से जर्मनी को हराया और जर्मनी को खदेड़ते हुए वापस बर्लिन तक लेकर आए। Can you imagine? Soviet Union ने उनको हराया और खदेड़ते हुए उनको वापस बर्लिन तक लेकर आया, खदेड़ते हुए बर्लिन तक लेकर आए वो जर्मनी की आर्मी को, और बुरी तरीके से जर्मनी इस युद्ध में हार गया। इसी बीच में दूसरा सबसे बड़ा ब्लंडर हुआ जब यूएसए के पर्ल हार्बर पर जापान ने अटैक कर दिया। यूएसए सेकेंड वर्ल्ड वॉर का हिस्सा नहीं बनना चाहता था। यूएसए ने ऑलरेडी देख लिया था कि वर्ल्ड वॉर लड़ने से बहुत प्रॉब्लम हुई, बहुत इकोनॉमिक रिसोर्सेज का लॉस हुआ, तो USA was not ready to fight the war. लेकिन इसी के बीच में जापान, अगर आप देखें तो जापान अपनी पावर, अपनी सत्ता को एक्सपांड करना चाहता था, ठीक है। USA had resisted involvement in the war. वो नहीं चाहता था कि दोबारा से इतनी इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स हो, दिक्कतें हो जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के कारण हुई थी, लेकिन वो ज्यादा लंबे वक्त तक वॉर से बाहर नहीं रह पाया। क्यों? जापान अपनी सत्ता को इंक्रीज कर रहा था ईस्ट में और उसने कई सारे इलाकों को अपने कब्जे में कर लिया था। फ्रांस के द्वारा, फ्रांस के अंडर में जो इंडिया और चाइना का इलाका था उसको अपने कब्जे में कर लिया। और फिर उसने प्लास प्लानिंग की कि यूएसए के जो नेवी के बेसेस हैं उन पर अटैक किया जाए, और इसी के चलते जापान ने अटैक कर दिया पर्ल हार्बर पर। किस पर अटैक कर दिया? Pearl Harbor. USA second world war में एंटर कर गया और माना जाता है कि यह सबसे मेजर टर्निंग पॉइंट था। यूएसए की वॉर में एंट्री के बाद मई 1945 में सेकेंड वर्ल्ड वॉर खत्म हुआ, जहां पे यूएसए ने जापान के ऊपर हिरोशिमा नागासाकी के ऊपर वर्ल्ड you know दो एटम बॉम्ब्स गिराए। hitler ने सुसाइड कर दिया एंड अल्टीमेटली सेकेंड वर्ल्ड वॉर खत्म हो गया। इसी बीच में अब सेकेंड वर्ल्ड वॉर खत्म, जर्मनी हार गया, ठीक है, ये सेकेंड वर्ल्ड वॉर की कहानी। अब आते हैं इसी वर्ल्ड वॉर के दौरान में क्या हुआ और हेलमुत के फादर आखिर क्यों सुसाइड किए, क्या नाजीज ने किया, कैसे ज्यूज को मारा, क्या प्रॉब्लम्स हुई, उस वाली कहानी पर अब हम उस कहानी को समझने की कोशिश करते हैं। सेकेंड वर्ल्ड वॉर तो क्लियर हो गया है, अब हम वापस उस कहानी पे चलते हैं कि आखिर सेकेंड वर्ल्ड वॉर के टाइम पे नाजीज ने ऐसा क्या किया था कि एक वॉर ट्रिब्यूनल सेटअप की गई, आखिर नाजीज ने ऐसा क्या, you know, कैसे लोगों को मारा था, क्या क्या प्रॉब्लम्स क्रिएट की थी, कैसे जीनोसाइड किया था, उस चीज को समझने की कोशिश करते हैं। बट उससे पहले समझने की जरूरत है नाजी वर्ल्ड व्यू को। नाजी वर्ल्ड व्यू कि आखिर नाजी दुनिया को कैसे देखते थे। Nazism, ये Nazism क्या था? ये एक सिस्टम ऑफ बिलीफ था, एक सेट ऑफ प्रैक्टिसेस और सिस्टम ऑफ बिलीफ, बातों को मानने का तरीका और सेट ऑफ बिलीफ्स। आप अगर आप इसको पढ़ेंगे तो आपको समझ आएगा। नाजी आइडियोलॉजी बेसिकली क्या थी? जो hitler जिस नजरिए से दुनिया को देखता था उसी को Nazism कहा गया। जैसे hitler मानता था कि भाई ऐसे पॉलिटिक्स चलनी चाहिए, ऐसे दुनिया काम करनी चाहिए, उसी को बोला गया Nazism. ध्यान से सुनते हुए चलना। hitler क्या मानता था? अकॉर्डिंग टू दिस आइडिया लोगों के बीच में कोई भी इक्वालिटी नहीं है, लोगों के बीच में कोई भी इक्वालिटी नहीं है, बल्कि लोगों के बीच में एक रैंकिंग है उनके कलर के बेसिस पर, रेशियल हायरार्की। ध्यान से सुनते हुए चलना, रेशियल हायरार्की। रेशियल का मतलब क्या होता है? बेस्ड ऑन कलर। रेशियल का मतलब क्या होता है? बेस्ड ऑन कलर, रंग के आधार पर। तो क्या बोलता है कि रंग के आधार पर दुनिया के लोगों के बीच में रैंकिंग है, सारे लोग बराबर नहीं है, दुनिया के लोगों के बीच में रैंकिंग है उनके रंग के आधार पर। और वो क्या मानता था कि इन सब में सबसे ऊपर कौन है? ब्लू आईज वाले, ब्लू आईज हिप्नोटाइज तेरी कर दी है मैनू, वही वाली आंखों वाले लोग जिनके ब्लॉन्ड हेयर है, मतलब ब्राउन बाल हैं, और ये नॉर्डिक जर्मन आर्यन है। ये आर्यंस का बेसिकली ये जो आर्यन थ्योरी है ना पूरी, एक ये थ्योरी ये बोलती है कि आर्यंस जो थे वो सुपीरियर रेस थे, सुपीरियर you know लोग थे जो गोरे लोग थे, एंड वो सुपीरियर थे क्योंकि उन्होंने पूरी दुनिया पर कब्जा किया हुआ था। और सेम वे में नाजीज जो हैं ये भी सुपीरियर है, नॉर्डिक जर्मन आर्यंस हैं, दे आर सुपीरियर रेस, बहुत पावरफुल हैं, एंड इसीलिए इनका हक बनता है कि ये पूरी दुनिया पर कब्जा करें। कैसे? बाकी रेसेस को खत्म कर कर, बाकी रंग के लोगों को या बाकी जातियों के लोगों को हटाकर, उनको मारकर। hitler क्या बोलता था कि we are Nordic German Aryan, और ये सबसे सुपीरियर रेस है, ये सबसे ऊपर है, और वहीं पर ज्यूज और बाकी सारे जो लोग हैं वो सबसे नीचे आते हैं। इनको एंटी रेस बोला उसने, arch enemies of the Aryans, कि ये आर्यंस के एनिमीज हैं, ये एंटी रेस है, इनका होना ही अपने आप में बहुत खराब है। बाकी जो कलर्ड लोग हैं, जैसे हम लोग, हम लोगों को कलर्ड लोग बोला जाता है, इंडियंस वर कॉल्ड कलर्ड, क्योंकि हम ना ज्यादा गोरे ना ज्यादा काले, मिक्स्ड कलर के होते हैं। तो बाकी कलर्ड लोगों को बीच में रखा गया, इन बिटवीन, कि भाई कैसे उनके फीचर्स हैं। माना जाता है कि hitler की ये जो रेसिज्म की आइडियोलॉजी है कहां से निकल कर आई? उसने अपनी आइडियोलॉजी डेवलप की चार्ल्स डार्विन और हर्बर्ट स्पेंसर की थिंकिंग से। डार्विन आपको याद होंगे। Charles Darwin he was a natural scientist, evolution theory जिन्होंने दी है ये चार्ल्स डार्विन ही थे। और इन्होंने बताया कि भाई प्लांट्स और एनिमल्स ये एक एवोल्यूशन और नेचुरल सिलेक्शन के थ्रू डेवलप हुए हैं। ह्यूमंस जो हैं हम प्रेजेंट डे में इवॉल्व हुए हैं, एवोल्यूशन हुआ है हमारा कि over the period of time जो सबसे अच्छी स्पीसीज थी वो इवॉल्व करती गई और डेवलप होती गई। इसी चीज को सपोर्ट किया था आगे चलकर हर्बर्ट स्पेंसर ने। हर्बर्ट स्पेंसर ने एक आइडिया दिया था, आप सभी ने इसके बारे में सुना होगा, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, कि भाई ये समाज जो है ये एक युद्ध का अखाड़ा है और इसमें वही स्पीसीज सर्वाइव करेगी जो सबसे फिट होगी। अब उन्होंने यहां पर यह बिल्कुल नहीं कहा कि बाहर से ले जाकर हम किसी को फिट बनाएं या जो अनफिट है उसको मार दें। नेचुरल सिलेक्शन की बात कर रहे हैं चार्ल्स डार्विन की, नेचर सिलेक्ट करता है कि कौन सी स्पीसीज सर्वाइव कर सकती है कौन सी नहीं कर सकती है। लेकिन hitler ने क्या किया, इस थ्योरी को अपने मन से स्थापित किया और उसने क्या बोला कि भाई हम डिसाइड करेंगे कि कौन सी स्पीसीज रहनी चाहिए कौन सी नहीं रहनी चाहिए। इस आइडिया के हिसाब से क्या बोला गया कि सिर्फ वही स्पीसीज सर्वाइव करती हैं धरती के अंदर जो बदलते हुए चेंजेस को, नेचर के चेंजेस को अडॉप्ट कर सकें, क्लाइमेटिक कंडीशंस को अडॉप्ट कर सकें। ना ही डार्विन ना ही स्पेंसर ये बोल रहे हैं कि ह्यूमंस इसके बीच में जाकर छेड़छाड़ करें। The whole process is a natural process of selection. ये पूरा प्रोसेस जो है it is a natural process of selection. लेकिन पॉलिटिशियंस या नाजीज ने क्या किया, उन्होंने बोला कि भाई हम दूसरे लोगों पर कब्जा कर रहे हैं क्योंकि हम पावरफुल हैं, तो ये हमारा हक है कि हम इन पर कब्जा कर सकें। नाजी आर्ग्यूमेंट बहुत सिंपल था, क्या? Strongest race would survive. Simple सा आर्ग्यूमेंट कि जो सबसे स्ट्रॉन्ग रेस होगी वो सर्वाइव करेगी और जो वीक है वो मर जाएंगे, पेरिश, खत्म हो जाएंगे, मर जाएंगे। तो सबसे स्ट्रॉन्ग रेस कौन सी थी? आर्यन रेस सबसे स्ट्रॉन्ग रेस थी और इसीलिए वो सर्वाइव करेगी, और बाकी के जो लोग हैं वो वीक हैं तो उनको मार दिया जाएगा और पूरी दुनिया में सिर्फ और सिर्फ आर्यन रेस होगी। This was the idea of Nazism. इसी से hitler की एक दूसरी थिंकिंग आइडियोलॉजी हमें देखने को मिलती है जो बोलता है the geopolitical concept of Lebensraum. Lebensraum और लिविंग स्पेस। ये क्या बोलता है कि भाई ठीक है नॉर्डिक जर्मन आर्यंस हैं, लेकिन हमें क्या करना है, पूरी दुनिया को जीतना है और जर्मनी से मिलाना है, अखंड जर्मनी बनाना है और उसमें केवल और केवल नॉर्डिक जर्मन आर्यंस रहेंगे। तो जब हर जगह प्योर आर्यंस रहेंगे तो पूरी दुनिया प्योर आर्यंस की होगी और ये दुनिया एक खुशहाल जगह बन जाएगी। हमें सारे नॉन आर्यंस या ब्लैक लोगों को मार के खत्म कर देना है और इस दुनिया को एक ऐसा स्पेस बनाना है जहां पर सिर्फ और सिर्फ आर्यंस रह रहे हों। वो क्या बोलता था कि हमें नई टेरिटरीज को कॉन्कर करना है, नए इलाकों को कॉन्कर करना है और उन इलाकों में उन इलाकों में हम आर्यंस को ले जाकर सेटल करेंगे। इससे क्या फायदा होगा कि हमारा जो मेन मदर कंट्री है जर्मनी वो बड़ा होता जाएगा और नए नए इलाकों में हम नए नए सेटलर्स को स्टैब्लिश करेंगे ताकि उनका लिंक अपनी जगह से बना रहे और वो एक ही इलाके का हिस्सा रहे। मतलब इस इलाके को इतना बड़ा कर दो कि जहां तक जाओ वहां पे सिर्फ आर्यंस ही रह रहे हैं और वो जर्मनी ही कहलाएगा और सारे आर्यंस एक साथ रहेंगे, वहां पर सुकून से जीवन जिएंगे। और इससे फायदा क्या होगा कि रिसोर्सेज का जो प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम भी खत्म हो जाएगा।
ठीक है, तो hitler ने सबसे पहले शुरुआत कैसे की? ईस्टवर्ड जाकर। हमने बताया ना कि उसने ईस्टवर्ड कॉन्कर करना शुरू किया, तो उसने सबसे पहले पोलैंड को कब्जे में किया, फिर आगे आगे करके वो ईस्टवर्ड बढ़ना शुरू हुआ और उसी चक्कर में उसने यूएसएसआर पर कब्जा किया। तो hitler ईस्टवर्ड बढ़ना शुरू हुआ और उसके इस पूरे एक्सपेरिमेंट का सबसे पहला शिकार बना पोलैंड। वो लेबोरेटरी बनी उसके इस एक्सपेरिमेंटेशन का। अब जब hitler ने पोलैंड पर कब्जा किया तो उसने क्या कहा, मैं एक racial state बनाऊंगा। racial state का मतलब कलर पर आधारित एक राज्य बनाऊंगा जिसमें केवल और केवल नॉर्डिक आर्यंस रहेंगे। नाजीज ने अपनी इस आइडियोलॉजी को इंप्लीमेंट करना शुरू किया कि भाई एक जगह पर सारे के सारे प्योर आर्यंस रहेंगे। कैसे? तो फिर बाकियों को क्या, उनको फिजिकली एलिमिनेट कर दो, उनको मार दो, उनको नष्ट कर दो, खत्म कर दो। बात समझ रहे हो? जो अनडिजायरेबल है ना, अनडिजायरेबल कौन? अदर देन नॉर्डिक आर्यंस, उन सबको खत्म कर दो। नाजीज एक ऐसी सोसाइटी स्टैब्लिश करना चाहते थे जिसमें प्योर और हेल्दी नॉर्डिक आर्यंस ही रहें और सिर्फ उन्हीं को डिजायरेबल कहा जाता था। Only they were considered desirable. सिर्फ उन्हीं को हक था कि वो जिंदगी जिए और मल्टीप्लाई करें, अपनी संख्या बढ़ाएं, और वहीं पर जो अनडिजायरेबल है उनको खत्म करना है, उनको मार देना है। अब यहां पर एक चीज और समझनी है, उसने क्या लिखा? Nazis wanted only society of pure and healthy Nordic Aryans. Pure तो ठीक है, दूसरा हेल्दी नॉर्डिक आर्यंस। तो अगर कोई जर्मन जो नॉर्डिक आर्यन है लेकिन वो अपाहिज है, उसका पैर नहीं है, उसके हाथ नहीं है, वो मेंटली अनस्टेबल है, तो क्या उनकी जरूरत है? नहीं। We want only pure and strong Nordic Aryans. तो even the Germans, even those Germans who were seen as impure और एबनॉर्मल, उनको भी जिंदगी जीने का कोई हक नहीं है। यूथेनेशिया प्रोग्राम चलाया गया। क्या प्रोग्राम चलाया गया? यूथेनेशिया। यूथेनेशिया क्या होती है? यूथेनेशिया बेसिकली इच्छा मृत्यु की भाई आपको यूथेनेशिया दे दिया जाता है, एक जहर आपकी स्पाइन में, और उसके बाद आपकी मृत्यु हो जाती है। तो यूथेनेशिया प्रोग्राम चलाया गया और उसको किसने चलाया था? हेलमुत के फादर जी ने ही चलाया था। और उस प्रोग्राम के अंदर क्या किया गया? जितने भी अनडिजायरेबल आर्यंस थे, जितने भी अनडिजायरेबल आर्यंस थे, अनडिजायरेबल जर्मन्स थे, उन सबको मार दिया गया, उन सबको मृत्यु दे दी गई। Can you imagine? उसके अलावा सबसे ज्यादा जिनको मारा गया वो थे ज्यूज। ज्यूज माना जाता है कि ज्यूज वही लोग थे, ज्यूज, ठीक है, उनको इंफीरियर माना जाता था, उनको तो सबसे नीचे रखा गया था, ज्यूज से तो वो सबसे ज्यादा नफरत करता था। ज्यूज उनको अनडिजायरेबल तो कहा ही गया, लेकिन क्या सिर्फ ज्यूज थे? नहीं, ज्यूज के अलावा और भी कम्युनिटीज थी, जैसे जिप्सीज। जिप्सीज, जिप्सी कौन थे? ये बेसिकली आप ऐसा समझे चरवाहे थे, पास्टोरलिस्ट थे, जिनका ओरिजिन हमें नहीं पता, माना जाता है कि वो इंडिया से ही आए थे लेकिन बहुत पहले आए थे। तो जिप्सीज ये एक नोमैडिक कम्युनिटी थी, चरवाहों की कम्युनिटी थी, पास्टोरलिस्ट थे ये लोग, चरवाहे, पास्टोरलिस्ट, घुमक्कड़ थे ये, एक जगह से दूसरी जगह मूव करते थे, इनको अनडिजायरेबल कहा गया। उसके अलावा ब्लैक्स को अनडिजायरेबल कहा गया। ब्लैक कलर में काले लोग जो थे अफ्रीका के, उनको अनडिजायरेबल कहा गया। और क्या बोला गया कि ये इंफीरियर हैं। और अगर इन्होंने नॉर्डिक जर्मन वुमेन के साथ सपोज कोई रिलेशन बनाया और उनका कोई बच्चा हुआ तो ये हमें पल्यूट करेंगे, दे विल पल्यूट अस, ये हमारी बायोलॉजिकल प्योरिटी के लिए एक प्रॉब्लम है, एक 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 दिक्कत है, इनको खत्म करने की जरूरत है। लार्ज स्केल में उनको परसिक्यूट किया गया। परसिक्यूटेड का मतलब मार देना, खत्म कर देना, यू नो, मार देना, पूरा डेड कर देना उनको। इनफैक्ट रशियन और पोल्स जो कि गोल गोरे ही हैं, लेकिन उनको भी मार दिया गया। क्या बोलकर कि they are not Nordic Aryans. तो रशियन और पोलैंड के लोगों को भी मार दिया गया। बात समझे कि दे आर सब ह्यूमन, वो इंसान नहीं है, इसलिए इनके लिए, इनके प्रति कोई ह्यूमैनिटी नहीं दिखाना है। तभी जब जर्मन ने पोलैंड को अपने कब्जे में किया तो पोलैंड के अलग अलग हिस्सों में नॉर्मल पोलैंड के लोगों को पकड़कर गुलाम बना दिया गया और आधे लोग तो मारे गए क्योंकि उनको बिना खाना दिया उनसे काम करवाया जाता था। तो they died out of work and starvation. उनसे इतना काम कराया गया, उनको 10-10 दिनों तक खाने पीने के लिए नहीं दिया जाता, अल्टीमेटली वो मर जाते। तो पोलैंड के लोगों के साथ ऐसा व्यवहार किया था hitler ने, ठीक है। ज्यूस सबसे ज्यादा जिन्होंने सफर किया, they were the Jews. Nazi Germany के अंदर the worst sufferer were the Jews. Nazi क्यों उनको हेट करते थे? बेसिकली क्रिश्चियनिटी के अंदर एक कहानी है। Nazi hatred of Jews had a precursor in the traditional Christian hostility towards Jews. मतलब क्या था, बेसिकली क्रिश्चियंस ये मानते हैं कि ज्यूज ने ही जीसस क्राइस्ट को मारा था। ज्यूज को पसंद नहीं था कि जीसस क्राइस्ट कोई नया आइडिया लेकर स्थापित करना चाहते हैं, तो ज्यूज ने ही ज्यूज ने ही जीसस क्राइस्ट को मार दिया था। एंड they are उसरर्स। उसरर्स कौन होते हैं? जो व्यापार करते हैं और जो लोगों को लूटते हैं, लोगों से पैसा लूट कर अपने पास केवल अपनी जेब भरते हैं, उनको उसरर कहा जाता है। इकट्ठा करने वाले उसरर। होता क्या था कि भाई ज्यूज को, अब जब उन्होंने जीसस क्राइस्ट को मारा ऐसा कहा गया, तो ज्यूज को यू नो हर जगह पे बुरी तरीके से ट्रीट किया जाता। तो ज्यूज को कोई भी जमीन नहीं लेने दी जाती थी, ज्यूज को कोई जमीन देने के लिए रेडी नहीं था। तो ज्यूज बेचारे क्या करते थे, वो केवल और केवल व्यापार करते थे, वो व्यापार करते थे और पैसे लोन में देते थे। अब ऑब्वियसली व्यापार और पैसे लोन में देते थे, तो hitler ने क्या कहा कि ये लोग पैसा ऐंठते हैं लोगों से, लोगों को लूटते हैं, पैसा अपने पास इकट्ठा करते हैं। उनको रहने के लिए एक अलग से सेपरेट एरिया दिया जाता। ज्यूज आम लोगों के साथ नहीं रहते थे, ज्यूज सेपरेट अलग से एक सेपरेट एरिया में रहते थे जिनको घेटोज कहा जाता था। और throughout the medieval period जब भी होता ज्यूज को मारा जाता था, ठीक है, ज्यूज को मारा जाता था। क्या बोलकर कि भाई आपने हमारे जीसस क्राइस्ट को मारा, तो क्रिश्चियन हमेशा ज्यूज को मारते हैं, उनको उनकी जमीन से निकाल देते हैं, उनको उनका घरों से निकाल देते हैं। hitler का ये कारण तो था, लेकिन hitler का मेन कारण क्या था कि they are not Aryans. Hitler का मेन कारण क्या था, hitler का ज्यूज को अपोज करने का मेन कारण क्या था, ये रेस की थ्योरी कि भाई hitler इम्प्योर रेस से आता, मतलब ज्यूज इम्प्योर रेस से आते हैं तो इसलिए इनको खत्म ही करना है। तो क्या हम इनको कन्वर्ट करवा सकते हैं? नहीं, कन्वर्जन कराना कोई सोल्यूशन है ही नहीं, क्योंकि वो उनकी बायोलॉजी में, उनकी जीन्स में, आप जीन्स को तो कन्वर्ट नहीं करा सकते ना। There is conversion is no solution. तो कैसे खत्म करें ज्यूइश प्रॉब्लम को? अगर खत्म करना है तो टोटल एलिमिनेशन को हमें लेना पड़ेगा, टोटल एलिमिनेशन को लेकर चलना पड़ेगा। वो टोटल तीन स्टेप में इसे करता है, ठीक है। 1933 से 38 के बीच में ज्यूज को सेग्रीगेट किया गया, उनको डराया धमकाया गया, ठीक है, उनको डराया धराया धमकाया गया, उनको कंपेल किया गया, फोर्स किया गया कि भाई तुम देश छोड़कर चले जाओ, ठीक है, उनको उनकी प्रॉपर्टी उनसे छीन ली गई, उन, उनको गरीब कर दिया गया, उनकी सारी you know उनको डराया धमकाया गया। नेक्स्ट फेज आता है 1939 से 1945 के बीच में। इस फेज में फाइनली क्या किया गया कि अब जो लोग डर कर नहीं भागे उनको पकड़कर गैस चैम्बर में ले जाया गया और मारा गया। पहले क्या किया, उनको बहुत डराया धमकाया, उनको बहुत मारा पीटा गया, उनको उनसे उनके उनसे उनकी सारी चीजें छीन ली गई, ठीक है, उनसे उनकी सारी चीजें छीन ली गई, सब कुछ किया गया, उनकी जॉब छीन ली, उनका घर छीन लिया, उनका मकान छीन लिया, उनको सेपरेट एरियाज में रख दिया गया, उनको मारा पीटा जाता, डराया जाता ताकि ये देश छोड़कर भाग जाए। लेकिन जब वो देश छोड़कर नहीं भागे तो जब वर्ल्ड वॉर शुरू हुआ तो वर्ल्ड वॉर के नाम पर, वर्ल्ड वॉर की शेडो में लार्ज स्केल में इन ज्यूज को कॉन्सेंट्रेशन कैंप्स में ले जाया जाता और वहां उनको मार दिया जाता, उनको पूरी तरीके से एक्सटर्मिनेट कर दिया जाता, उनको पूरी तरीके से खत्म कर दिया जाता। जिप्सी, मैं अभी बात कर रहा था ना जिप्सी, ये इनकी अपनी खुद की कम्युनिटी थी, इनको सिंती या रोमा, ये दो इंपॉर्टेंट कम्युनिटीज हैं। माना जाता है कि ये लोग मेनली इंडिया से आए हैं। पॉपुलराइज्ड एकदम गरीब कर देना, प्रोसिक्यूशन लार्ज स्केल में मारना, उसुरर्स पैसे इकट्ठे करने वाले, पैसे लेने वाले, जबरदस्ती पैसे you know धन संग्रह, धन संचित करने वाले। The racial utopia, अब hitler निकल पड़ा एक ऐसा समाज बनाने के लिए जहां पर सिर्फ नाजीज रहेंगे। रेशियल यूटोपिया, एक ऐसी जमीन जहां पर सिर्फ और सिर्फ नाजीज रहेंगे और वो जमीन बहुत खुशहाल जमीन होगी, वहां सब खुश रहेंगे, सारे नॉर्डिक जर्मन आर्यन खुश रहेंगे, एक अच्छा जीवन जिएंगे। रेशियल यूटोपिया, रेस पर बेस्ड एक ऐसा यूटोपिया। यूटोपिया क्या है? एक इमेजिनरी कॉन्सेप्ट, एक ऐसी जमीन जहां पर सब कुछ अच्छा होता है, कुछ बुरा होता ही नहीं, सब कुछ अच्छे तरीके से चलता है। hitler ने क्या कहा? hitler ने कहा कि अब हम रेशियल यूटोपिया बनाएंगे। और वॉर के अंडर में hitler ने लार्ज स्केल में या नाजीज ने लार्ज स्केल में क्या करना शुरू किया, अपने उस गोल को अचीव करना शुरू किया कि नॉन आर्यंस को हम पूरी तरीके से खत्म कर देंगे, right. Murderous and racial idea, genocide और वॉर, ये एक ही सिक्के के दो पहलू बन गए कि युद्ध तो लड़ा जा रहा है, साथ में वो अपने लोगों को भी मार रहा है युद्ध के चलते, कि युद्ध के नाम पे उसने अपने लोगों को लार्ज स्केल में मारना शुरू किया, जीनोसाइड लार्ज स्केल में जनसंहार करना शुरू किया, लोगों को मारना शुरू किया। पोलैंड को कब्जा किया और पोलैंड को तीन हिस्सों में डिवाइड कर दिया। नॉर्थ वेस्ट का जितना भी पोलैंड का इलाका था, नॉर्थ वेस्ट का, वो पूरा जर्मनी के अंडर में था। पोल्स को अपनी कंट्री छोड़ने से मजबूर कर दिया गया और पोल्स को एक जगह पे कॉन्सेंट्रेट किया गया, सेंट्रल पोलैंड में, और वहां पर एक सरकार बनाई गई जिसको बोला गया जनरल गवर्नमेंट, जिसको क्या बोला गया? जनरल गवर्नमेंट। मेरी बात सुनना, पोलैंड पर कब्जा किया गया, ठीक है, पोलैंड पर कब्जा किया गया और पोलैंड को क्या, पोलैंड के लोगों को यहाँ नॉर्थ वेस्ट का पूरा इलाका कब्जा किया गया, यहाँ पर एक सरकार बनाई गई और यहाँ का एक हिस्सा जो था वो यूएसएसआर के कब्जे में था। यहाँ से लार्ज स्केल में जो पोलैंड के ओरिजिनल लोग थे उनको फोर्स करके कहाँ भेज दिया गया? सेंट्रल पोलैंड में। और यहाँ पर एक गवर्नमेंट बनाई गई जिसको बोला गया जनरल गवर्नमेंट। इस जनरल गवर्नमेंट में बेसिकली नाजीज ने क्या करना शुरू किया, ये गवर्नमेंट स्पेशली पोलैंड के लोगों के लिए बनाई गई थी। लार्ज स्केल में पोल्स को यहाँ पर मारना शुरू किया गया। बात समझ रहे हो? Poles were forced to leave their homes and properties behind to be occupied ethnic Germans. कि पोल्स को जबरदस्ती फोर्स किया गया कि अपनी प्रॉपर्टी अपने घर छोड़कर जाओ और यहाँ पर आकर जर्मन्स रहेंगे। And brought in from occupied Europe. Poles were then herded like cattle. जानवरों की तरह उनको चराया जाता और कहाँ ले जाया जाता? द जनरल गवर्नमेंट वाले हिस्से में, सेंट्रल, जहाँ पर केवल और केवल उनके साथ बुरा व्यवहार होता। और इन सभी अनडिजायरेबल्स को बेसिकली यहीं ले जाया जाता। पोलैंड में ही बेसिकली क्या किया गया, एक जनरल गवर्नमेंट बनाई गई और वहीं पर सारे कॉन्सेंट्रेशन कैंप्स बनाए गए। तो पूरे देश में जितने भी अनडिजायरेबल होते सबको पकड़ के उसी कॉन्सेंट्रेशन कैंप में ले जाया जाता। पॉलिश इंटेलिजेंसिया, पॉलिश इंटेलिजेंसिया का मतलब क्या हुआ? पोलैंड के पढ़े लिखे लोग, जो समझदार लोग थे, जो इसके विरोध में आवाज उठा सकते थे, दूसरी सरकारों को इसके बारे में बता सकते थे, पहले उनको मर्डर कर दिया गया, पहले उनको मारा गया ताकि ये आम लोगों तक अपनी आवाज ना पहुँचा पाए। पॉलिश चिल्ड्रन, पोलैंड के बच्चे जो कि आर्यन जैसे दिखते थे, उनको अलग से उनके माँ बाप से छीन लिया जाता और उनका आर्यन टेस्ट करवाया जाता। उनका क्या कराया जाता? आर्यन टेस्ट। रेस एक्सपर्ट्स के द्वारा उनका आर्यन टेस्ट करवाया जाता। अगर वो रे, रेस टेस्ट पास कर जाते तो उनको आर्यन फैमिली को दे दिया जाता, और जो रेस टेस्ट पास नहीं कर पाते उनको ऑर्फनेज में भेज दिया जाता और अल्टीमेटली कॉन्सेंट्रेशन कैंप, कैंप में जहाँ पर वो मारे जाते हैं। बात समझे? सबसे बड़े घेटोज हमें देखने को मिलते हैं कहाँ पर? यहीं जनरल गवर्नमेंट में। Largest number of ghettos and gas chambers. General government एक किलिंग एरिया भी था ज्यूज को मारने का। तो बेसिकली क्या किया जाता, पोलैंड के इसी इलाके में, जनरल गवर्नमेंट के इलाके में लार्ज स्केल में ज्यूज को पकड़ कर लाकर यहाँ सेटल कराया जाता, पोल्स को सेटल कराया जाता और बाद में यहीं पर कॉन्सेंट्रेशन कैंप्स बनाकर उनको मारा जाता लार्ज स्केल में। ये एक वैगन देख रहे हो, ये एक बेसिकली रेलगाड़ी है जिसमें भरकर ज्यूज को पकड़कर इन कॉन्सेंट्रेशन कैंप्स में या घेटोज में लाया जाता था। अब सिर्फ इतना ही नहीं, hitler का क्या मानना था, hitler बहुत पागल प्रकार का व्यक्ति था। तो hitler का क्या मानना था कि हमारी जर्मनी का ये जो यूथ है, हमारी जर्मनी के ये जो यंग बच्चे हैं, यही हमारी जर्मनी का फ्यूचर है। तो जर्मनी का फ्यूचर हमें कैसा बनाना है, अगर इन बच्चों को हम आज से ये शिक्षा दें कि आपको ज्यूज को हेट करना है, आपको hitler की पूजा, देखो क्योंकि hitler को खुद को जस्टिफाई करना है, तो वो क्या करता था, उसने ये आइडिया निकाला कि अगर मैं बचपन से ही बच्चों के अंदर ये भाव डाल दूं कि hitler जो कर रहा है वो गलत नहीं है, ज्यूज को मारना या ज्यूज को एक्सटर्मिनेट करना ही सही चीज है, उनका खात्मा ही अच्छी चीज है, तो वो शायद बड़े होकर मुझको सपोर्ट करेंगे, वो मेरे आइडिया को आगे लेकर जाएंगे और जब मैं उनको आर्मी में भर्ती करूंगा तो वो मेरा विरोध नहीं करेंगे। बात समझ रहे हो? तो Hitler was interested in the youth of the country, right. उसका यह मानना था कि अगर हमें एक स्ट्रॉन्ग नाजी सोसाइटी बनानी है तो तभी बना पाएंगे जब बच्चों को नाजी आइडियोलॉजी सिखाई जाएगी, नाजी आइडियोलॉजी सिखाई जाएगी। तो उसके लिए क्या करना है, बच्चे को घर के अंदर और घर के बाहर दोनों जगह नाजी आइडियोलॉजी सिखाई जाए। मतलब क्या हुआ, स्कूलों में अब ऐसा करिकुलम इंट्रोड्यूस किया गया जहां पर उनको नाजी आइडियोलॉजी सिखाई जा रही है, रेसिज्म के बारे में बताया जा रहा है, उनको बताया जा रहा है कि ज्यूज दूसरे रेस के हैं, दे आर अनडिजायरेबल और आप अच्छी रेस के हैं, और अगर वो अनडिजायरेबल रेस के हैं तो उनको मारना, उनसे नफरत करना गलत नहीं है। इंपॉर्टेंट है ये टॉपिक, इसमें से क्वेश्चन आता है फाइव मार्क के लिए, याद रखना ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है, इसमें से फाइव मार्क के लिए क्वेश्चन आता ही आता है, ठीक है, रिपीट होता है, या तो इस वाले पॉइंट से, इस वाले से, या इसके अगले वाले से, मदर्स इन द hitler मतलब नाजी जर्मनी, उसमें से सवाल आता ही आता है। hitler ने क्या करना शुरू किया Nazism के अंडर, hitler ने क्या करना शुरू किया, सारे स्कूल को क्लींस करना शुरू किया। क्लींस मतलब सफाई करना, शुद्धता करना, शुद्धिकरण किया गया। कैसे? जितने भी ज्यूज बच्चे या ज्यूज टीचर थे, ज्यूज बच्चे या ज्यूज टीचर थे या वो लोग जो Nazism को सपोर्ट नहीं करते थे, उन सभी को स्कूल से निकाल दिया गया। चिल्ड्रंस को डिवाइड कर दिया गया। Children were divided into two parts. कौन सर? जर्मन चिल्ड्रन और ज्यूज चिल्ड्रन। जर्मन और ज्यूज को साथ में नहीं बैठने दिया जाता था, ना ही साथ में खेलने दिया जाता था। आगे चलकर जो ज्यूज बच्चे थे या जो अनडिजायरेबल थे उनको ऑर्फनेज भेज दिया जाता और ऑर्फनेज के बाद उनको ऑर्फनेज के बाद उनको कहां भेज दिया जाता? उनको भेज दिया जाता कॉन्सेंट्रेशन कैंप में। तो जितने भी अनडिजायरेबल बच्चे थे, चाहे ज्यूज हों या फिजिकली डिसेबल्ड बच्चे हों, उन सबको क्या किया जाता था? स्कूल के बाहर फेंक दिया जाता था और बाद में फाइनली उनको कॉन्सेंट्रेशन कैंप में ले जाया जाता था, गैस चैम्बर में ले जाया जाता था और उनको मार दिया जाता था। अब जो बचे हुए गुड जर्मन, अच्छे जर्मन बच्चे हैं, उनको नाजी स्कूलिंग दी जाती थी और प्रॉपर ट्रेनिंग दी जाती थी, आइडियोलॉजिकल ट्रेनिंग, ठीक है। स्कूल टेक्स्ट बुक को चेंज कर दिया गया और उसके अंदर रेशियल साइंस को इंट्रोड्यूस किया गया, रेशियलिज्म को, कि भाई हम सब रेस, एक रेस से बिलोंग करते हैं, हम सब एक रंग भेद से बिलोंग करते हैं, हम एक रंग से बिलोंग करते हैं जो कि नॉर्डिक आर्यन रेस है और हम सब सुपीरियर हैं। रेस साइंस इंट्रोड्यूस किया गया, ठीक है। ज्यूज के अगेंस्ट में जो स्टीरियोटाइप्स बने हुए थे, जो मतभेद बने हुए थे, जो पुरानी मिथ्याएं बनी हुई थी, उनको और सपोर्ट किया गया कि ज्यूज भाई they are not good. Even maths class में उनको यह सिखाया जाता कि ज्यूज अच्छे नहीं होते हैं। चिल्ड्रन को बोला गया कि आपको लॉयल रहना है, you have to be loyal, you have to be submissive. Submissive का मतलब hitler जो भी बोले या उसकी सरकार जो भी बोले आपको एक्सेप्ट करना है। ज्यूज को हेट करना है और hitler की पूजा करनी है।
इवन स्पोर्ट्स को भी इसीलिए इंट्रोड्यूस किया गया था कि वो बच्चों के अंदर वॉयलेंस ग्रो करे, spirit of violence and aggression among the children. Hitler मानता था कि बॉक्सिंग करने से बच्चे स्ट्रॉन्ग आयरन हार्ट बनते हैं, स्ट्रॉन्ग बनते हैं और मस्कुलाइन बनते हैं, और वो दूसरे को मारने से डरे नहीं। उनको सिखाया जाता था कि अगर कभी ज्यूज सामने आए तो उनको मारने से डरना मत, उनको मारने से रुकना मत। अनडिजायरेबल अनडिजायरेबल लोगों को मारना ही हमारा मेन सिद्धांत है। अब इनिशियली बच्चों को क्या किया जाता था, स्कूलिंग दी जाती थी। फिर उसके बाद कई सारे यूथ ऑर्गेनाइजेशन बनाए गए, कई सारे ऑर्गेनाइजेशंस बनाए गए, जैसे हमारे यहाँ पे भी यूथ ऑर्गेनाइजेशन है ना, ऐसी कई सारी ऑर्गेनाइजेशंस बनाई गई जहां पर बच्चों को आगे की ट्रेनिंग दी जाती थी। जैसे सुनना मेरी बात, टेन ईयर ओल्ड बच्चे को जंग वोक भेजा जाता था। जंग वोक क्या है? ये एक स्कूल होता था चौदह साल से कम उम्र के बच्चों के लिए। Jungvolk was a school, Nazi school, जो दस से चौदह साल की उम्र के बच्चों के लिए होता था। चौदह साल की उम्र को अटेन करने के बाद सभी बच्चों को Nazi youth organisation Hitler youth को हिटलर यूथ में ट्रांसफर कर दिया जाता था, जहां पर उनको वॉर लड़ना, युद्ध को you know support करना सिखाया जाता था। उनको सिखाया जाता था कि हिटलर की पूजा करो, अगर हम किसी को मार रहे हैं, ये जो तुम्हारे अंदर गुस्सा है ये गलत नहीं, अपने अंदर क्रोध, गुस्सा, क्रूरता लेकर आओ, वायलेंस करना गलत नहीं है, डेमोक्रेसी को हेट करो, ज्यूज को हेट करो, कम्युनिस्ट, जिप्सीज और जितने भी लोग अनडिजायरेबल हैं उनको हेट करो और उनको मारने से बिल्कुल भी मत कतराओ। और 18 साल की उम्र में जब उनको रिगोरसली ट्रेन कर दिया जाता था उनके माइंड और ब्रेन को कि हिटलर जो कर रहा है सही कर रहा है, डिक्टेटरशिप अच्छी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, you know Jews और बाकी अनडिजायरेबल्स को हमें मारना है, वायलेंस गलत नहीं है, वॉर लड़ना गलत नहीं है, तब जाकर उन्हें लेबर सर्विस में इंट्रोड्यूस किया जाता है, जिसके बाद वो आर्मी में जाते हैं और आर्मी में वो अपनी सर्विसेज प्रोवाइड कराते हैं। Basically youth league of Nazis ये एस्टेब्लिश की गई थी 1922 में, जब पार्टी बनी थी ना 1921 में, the German socialist worker party, तो उन्होंने साथ में एक यूथ लीग बनाई थी जिसमें यूथ आके जुड़ सके। होता है ना जैसे कि भाई देखो बीजेपी एक पार्टी है लेकिन उन्होंने अपने यूथ विंग खोले हुए हैं, जैसे डूसू, मतलब दिल्ली यूनिवर्सिटी स्टूडेंट यूनियन में होता है ना, तो एबीवीपी, एनएसयूआई, एबीवीपी और एनएसयूआई ये क्या है? ये कांग्रेस और बीजेपी के यूथ ऑर्गेनाइजेशन है जहां पर यूथ लोग लोकल लेवल पर आकर पार्टी पॉलिटिक्स में जुड़े होते हैं। तो सेम वे में इन्होंने अपनी एक पार्टी बनाई, एक यूथ ऑर्गेनाइजेशन बनाया which was called the youth league, youth league of the Nazis. चार साल बाद इसको रीनेम कर दिया गया हिटलर यूथ, और आगे चलकर यही हिटलर यूथ, आगे चलकर यही हिटलर यूथ क्या बना, दिस ऑर्गेनाइजेशन, जहां पर बच्चों को पूरी तरीके से you know education दी जाती है Nazism के लिए। Now Nazi cult of motherhood, Nazism के अंदर मदरहुड को बहुत ज्यादा सपोर्ट किया जाता था। Nazi cult of motherhood, cult मतलब पंथ, पंथ, मदरहुड को बहुत रिस्पेक्ट किया जाता था, मदरहुड को बहुत अच्छे से ट्रीट किया जाता था। Nazism के अंदर mothers were considered very important. इसके ऊपर डायरेक्ट सवाल बनता है कि hitler मदर्स को बहुत इंपॉर्टेंट मानता था, क्यों? एक्सप्लेन। तो ये क्वेश्चन भी फाइव मार्क्स के लिए आ सकता है, ठीक है, इसको याद रखना मेरी जान, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो भाई, बच्चों को तो ठीक है, लेकिन बच्चों को घर में कौन एजुकेशन देता है? ऑब्वियसली माताएं। बच्चों के पालन पोषण का काम कौन कर रहा है? ऑब्वियसली माताएं। तो जितना जिम्मेदारी बच्चों को ट्रेन करना है, क्या क्या उतनी जिम्मेदारी माताओं को भी ट्रेन करने का है? बिल्कुल है sir. Children in Nazi Germany, they were repeatedly told that women were radically different from men. उनको यह सिखाया जाता था कि मेन और विमेन टोटली अलग होते थे। मेन के राइट्स के लिए लड़ाई लड़ना, जो बाकी के देशों में चल रहा था कि मेन और विमेन इक्वल राइट्स के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं, बच्चों को यह सिखाया जाता था कि भाई मेन और विमेन इक्वल नहीं होते हैं, मैन और विमेन इक्वल नहीं होते हैं, राइट। कि भाई बाकी के डेमोक्रेटिक सोसाइटीज में जो मेन और विमेन के लिए इक्वल राइट्स की लड़ाइयां चल रही हैं ना, वो गलत हैं और इससे समाज खत्म हो जाएगा, समाज नष्ट हो जाएगा। बॉयज को क्या बताया जाता था? बॉयज को बोला जाता था कि आपको एग्रेसिव, मैस्कुलाइन और स्टील हार्टेड होना है, आपको एग्रेसिव होना है, मैस्कुलाइन दिखना है, स्टील हार्टेड, कि आपको किसी से भी कमजोरी ना पड़े। गर्ल्स को क्या सिखाया जाता था? गर्ल्स को बोला जाता था कि उनको अच्छी मां बनना है, they have to become good mothers, pure Aryan बच्चे पैदा करने हैं, ठीक है। गर्ल्स को, ये गर्ल्स के ऊपर जिम्मेदारी है कि वो अपने रेस की प्योरिटी को मेंटेन करें। कैसे? किसी भी अनडिजायरेबल के साथ कोई भी रिलेशन ना बनाएं या उनके साथ शादी ना करें। बात समझ रहे हो? ज्यूस से दूर रहें, ज्यूस से दूर रहें, अपने घर का ख्याल रखें और अपने बच्चों को नाजी वैल्यूज सिखाएं, उनको एक अच्छा नाजी व्यक्ति बनने में हेल्प करें। और माना जाता था कि महिलाएं ही वो थीं जो आर्यन कल्चर या नाजी वैल्यू को आगे लेकर जाएंगी। hitler एक स्टेटमेंट देता है, hitler एक स्टेटमेंट देता है 1933 में hitler ने एक स्टेटमेंट दिया कि मेरे राज्य में mother is the most important citizen. Mark करो, डायरेक्टली कई बार एज इट इज स्टेटमेंट पूछ लिया जाता है क्वेश्चन के लिए। लेकिन नाजी जर्मनी में hitler एक तरफ क्या बोल रहा है कि मेरे राज्य में माताएं जो हैं वो सबसे इंपॉर्टेंट है, सबसे रिस्पेक्टेड है, लेकिन सभी माताओं के साथ एक जैसा ट्रीटमेंट नहीं होता था। Not all the mothers were treated equally. जो महिलाएं अनडिजायरेबल बच्चे पैदा करती थी उनको पनिश किया जाता था, ठीक है। और वहीं पर जो माताएं रेशियली डिजायरेबल बच्चे प्रोड्यूस करती थी उनको अवार्ड दिया जाता था, उनको हॉस्पिटल में ट्रीटमेंट में फेवर किया जाता था, टिकट्स में उनको you know favour किया जाता था। इनफैक्ट ज्यादा से ज्यादा बच्चे वो पैदा करें, आर्यन बच्चे पैदा करें, इसके लिए क्रॉस दिए जाते थे, एक ऑनर का सिंबल दिया जाता था एक ट्रॉफी की तरह। अगर ऑनर क्रॉसेस दिए जाते थे, एक ब्रॉन्ज ब्रॉन्ज का क्रॉस दिया जाता था अगर चार बच्चे उन्होंने पैदा किए, सिल्वर का दिया जाता था छह बच्चे पैदा करने पे, और गोल्ड का दिया जाता था आठ बच्चे पैदा करने पे, और सेम वे में क्रॉसेस बढ़ते जाते थे। तो यू कैन अंडरस्टैंड कि माताएं जरूरी हैं hitler के यहाँ, लेकिन क्या सभी माताएं? नहीं, केवल वो माताएं जो आर्यन बच्चे प्रोड्यूस कर रही हैं, only the mothers who are producing और बियरिंग द आर्यन चिल्ड्रन। और जो नॉन आर्यन चिल्ड्रन प्रोड्यूस कर रही हैं उनके साथ क्या, उनको कड़ी से कड़ी सजा दी जाती थी। सपोज कोई महिला जो कि आर्यन है लेकिन उसने किसी नॉन आर्यन या अनडिजायरेबल के साथ शादी कर ली और बच्चा पैदा किया तो क्या होगा, उनको सीवियरली पनिश किया जाता था, समाज से निकाल दिया जाता था, देश निकाला दे दिया जाता था, राइट। जो महिलाएं ज्यूज, पोल्स या रशियंस के साथ कांटेक्ट रखती थी उनको पकड़ के लाया जाता था पूरे शहर के बीच में, उनका सर शेव कर दिया जाता था, उनके मुंह पे कालिक पोत दी जाती थी और उनके गले में एक पोस्टर टंगाया जाता था कि मैंने अपने परिवार और अपने हस्बैंड की, you know, I have sullied the honour of the nation, मैंने अपने नेशन के ऑनर को फांसी पर चढ़ा दिया है, मैंने अपने नेशन के ऑनर को खराब कर दिया है, मैंने अपने देश के ऑनर को रिस्पेक्ट कर दिया है। उनके साथ ऐसा विवाह, और उनके गले में पट्टा बांधकर उनको पूरे शहर में दौड़ाया जाता था। बात समझ रहे हो? I have सलीड, सलीड का मतलब क्या हुआ, मैंने उसको सूली पर चढ़ा दिया है, मैंने उसको मार दिया है, मैंने उसको खत्म कर दिया है। कई सारी महिलाओं को जेल सेंटेंस दे दी जाती थी, उनको जेल में डाल दिया जाता था, समाज में उनकी इज्जत खत्म हो जाती थी और उनको क्रिमिनल घोषित कर दिया जाता था। The art of propaganda. अब नाजी रिजीम ने क्या किया, आर्ट का बहुत तगड़ा इस्तेमाल किया। आप वैसे hitler को देखोगे तो he was a very small man, बहुत छोटा सा हाइट का व्यक्ति था, मतलब मेरे कंधे के बराबर यहां तक का होता वो, इतना छोटा व्यक्ति था। You can imagine he was a very small little man, but the way he was presented, इतना भयंकर, उसके फेस के एक्सप्रेशन, उसके भाव भाव, कि लोग उससे बहुत ज्यादा you know attract होते थे, लोग उसको बहुत ज्यादा पसंद करते थे। प्लस मेरी बात सुनना, आप जो भी कुछ सुन रहे हो वो एक तरफ ठीक है, लेकिन अगर आप वही चीज ज्यादा देखने भी लग जाओ तो क्या आपको ज्यादा इंपैक्टफुल नहीं लगेगा? बिल्कुल लगेगा। नाजीज ने क्या किया, आर्ट और मीडिया का इस्तेमाल करके उनकी जो भी आइडियोलॉजी थी वो लोगों के मन में एकदम स्थापित कर दी। The art of propaganda. Propaganda का मतलब क्या होता है, किसी भी बात को बहुत तेजी से फैलाना, प्रचार प्रसार करना। तो आर्ट का इस्तेमाल करके उन्होंने प्रोपेगेंडा करना शुरू किया। नाजी रिजीम ने लैंग्वेज और मीडिया का बहुत तगड़ा इस्तेमाल किया और जिसका बहुत जबरदस्त इफेक्ट भी हमें देखने को मिलता है। अब जैसे आप कोई भी रील देखते हो ना आजकल शॉर्ट्स में, शॉर्ट्स में बहुत मिसलीडिंग इंफॉर्मेशन आती हैं बच्चे, पता है आपको। लेकिन चूंकि अब हम लोग इतना ध्यान देते नहीं है फैक्ट चेक करने में, तो शॉर्ट में हमने कुछ देखा और हम उस पर आंख बंद करके भरोसा कर लेते हैं। हमें लगता है नहीं सर शॉर्ट में दिया हुआ है तो बात तो सही होगी, शॉर्ट में लिखा हुआ है तो सही बात हो रही होगी, शॉर्ट में कहा गया है तो सही चीज हो रही होगी। नहीं, ऐसा नहीं होता है। हम छोटी छोटी तीस सेकंड के शॉर्ट को देखकर हम पूरी स्टोरी का अंदाजा नहीं लगा सकते। कोई कुछ भी बोल के चला गया और उस पर अगर ज्यादा लाइक्स आ गए तो हमें लगता है सही बोल रहा है। तो यही चीज को फॉलो करना शुरू किया नाजीज ने। उन्होंने क्या किया, वो जो ये सब कर रहे थे ना लोगों के साथ बुरा व्यवहार, उसके लिए वो अलग अलग टर्म्स का इस्तेमाल करते हैं, ऐसी भाषा का यूज करते हैं जिसमें वो कुछ गलत नहीं लगता। जैसे मैं बोलूं कि मैंने उस व्यक्ति की हत्या कर दी, बुरा लग रहा है ना, मैंने उस व्यक्ति को शांत कर दिया, समझ रहे हो मेरी बात, मैंने उस व्यक्ति की हत्या कर दी, मैंने उस व्यक्ति को शांत कर दिया, दो अलग अलग चीजें हैं। अब जब मैंने बोला यार मैंने उस व्यक्ति को ना शांत कर दिया, आपको उतना वो नहीं लगा, मैं, मैंने उस व्यक्ति की हत्या कर दी, डिफरेंस लग रहा है ना, लग रहा है ना। सेम वे में नाजीज ने क्या किया, भाषा का इतना बढ़िया इस्तेमाल करके उन्होंने चीजों को ऐसे प्रेजेंट किया कि हम कुछ बुरा कर ही नहीं रहे। जैसे आप देखेंगे कि वो अलग-अलग चीजों के लिए कुछ ऐसे शब्दों का इस्तेमाल करते थे जो कि अलग नहीं बल्कि डिसेप्टिव। डिसेप्टिव मतलब क्या होता है, किसी को पागल बनाना, किसी को पागल बनाना, ठीक है। जैसे आप देखेंगे कि नाजीज ने कभी भी किलिंग या मर्डर शब्द का इस्तेमाल नहीं किया है, मारना या हत्या करना शब्द यूज नहीं किया। अपने ऑफिशियल कम्युनिकेशन में या ऑफिशियल लेटर्स के अंदर या जब भी कभी न्यूज़पेपर में कोई न्यूज आती तो उसमें वो क्या शब्द यूज करते, मास किलिंग को, लार्ज स्केल में लोगों को मारने को वो क्या बोलते हैं, स्पेशल ट्रीटमेंट या फाइनल सोल्यूशन, ज्यूज के लिए फाइनल सोल्यूशन। यूथेनेशिया, डिसेबल्ड लोगों के लिए सिलेक्शन या डिसइंफेक्शन। इवैक्यूएशन शब्द का इस्तेमाल होता था लोगों को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाना। इवैक्यूएशन का वैसे मतलब होता है कि किसी को कहीं से निकाल कर सुरक्षित जगह पहुंचाना, लेकिन यहां पर इवैक्यूएशन का मतलब क्या होता था, लोगों को गैस चैम्बर भेजा जा रहा है, राइट। गैस चैम्बर को भी गैस चैम्बर नहीं कहा जाता था, उनको डिसइंफेक्शन एरिया कहा जाता था। डिसइंफेक्शन एरिया, गैस चैम्बर को क्या बोला जाता था, डिसइंफेक्शन एरिया। और इनफैक्ट वो एक बाथरूम जैसा दिखता भी था जिसमें एक शॉवर लगा होता था, लेकिन उस शॉवर में से पानी नहीं निकलता था। बात समझ रहे हो? मीडिया केयरफुली कोशिश करती थी कि मीडिया को इस तरीके से यूज किया गया कि hitler के सपोर्ट में ही सारी चीजें चलें, राइट, और वो अपने व्यूज को लोगों तक पहुंचाए और लोग उन व्यूज को एक्सेप्ट भी करें। जैसे आप देखिए नाजी आइडियाज वो इमेजेस का इस्तेमाल करके, फिल्म्स का इस्तेमाल करके, radio, posters, slogans, you know, pamphlets का इस्तेमाल करके नाजी आइडियाज लोगों तक पहुंचाए जाते। पोस्टर्स में, पोस्टर्स के अंदर ऐसे पोस्टर बनाए जाते कि जो ग्रुप्स जो अनडिजायरेबल है उनको एनिमी की तरह शो किया जाता, जर्मनी का एनिमी है ये लोग, जर्मनी के एनिमी हैं, उनका उपहास उड़ाया जाता, उनको गाली दी जाती, उनको इविल दिखाया जाता। सोशलिस्ट और लिबरल्स को वीक और बिना किसी रिस्पेक्ट के दिखाया जाता, ऐसे दिखाया जाता कि यही लोग थे जिन्होंने मिलकर 1918 में वीमर रिपब्लिक बनाई थी और इन्हीं लोगों ने जर्मनी के साथ बुरा व्यवहार किया जाता था, ऐसे उनको प्रेजेंट किया जाता। उनको अटैक किया जाता कि भाई ये लोग मेलिशियस फॉरेन एजेंट्स, ये फॉरेन एजेंट्स हैं, you know, ये चालाक चतुर फॉरेन एजेंट्स हैं, ये दूसरी कंट्रीज के एजेंट्स हैं जो हमारे यहाँ हमारी जर्मनी को तोड़ना चाहते हैं, खत्म करना चाहते हैं। प्रोपेगेंडा फिल्म्स बनाई जाती हैं ताकि ज्यूज के प्रति लोगों के मन में हेटरेट जगाई जा सके। जैसे इनमें से सबसे इनफेमस फिल्म थी the eternal Jew, the eternal Jew. Jews को कैसे प्रेजेंट किया गया? ज्यूज को मार्क कर दिया गया, उनको एक मार्क दे दिया गया, उनको एक मार्किंग दे दी गई, उनको एक ना, यहां पर आप देखेंगे ज्यूज को एक बिल्ला दिया जाता था। बिल्ला समझते हो? बिल्ला मतलब ऐसा समझो कि उसको क्या बोलते हैं, बैच दिया जाता था, एक स्टार वाला बैच, और जो भी ज्यूज होते थे उनको वो बैच लगाना जरूरी होता था। तो पहले ही पता चल जाता था कि नहीं भाई ये भाई ज्यूज है, he is the Jews person. उनको सफेद बड़ी बड़ी बियर्ड में दिखाया जाता, ठीक है, कफ्तान, व्हाइट कलर का कफ्तान पहना हुआ है, जैसे सऊदी अरेबिया में पहनते हैं ना, वैसे व्हाइट कलर का कफ्तान पहना हुआ है। लेकिन रियलिटी में ऐसा कुछ नहीं था। आप अगर उस टाइम पे जर्मनी के अंदर जाते हैं ना, तो ज्यूज और आर्यंस के बीच में डिफरेंस करना ही अपने आप में मुश्किल था। दोनों एक जैसे ही दिखते थे, सेम कलर, सेम रंग, सेम हाव भाव, हर एक चीज। तो ज्यूज और जर्मन्स को अलग अलग डिफरेंशिएट कर पाना अपने आप में बहुत मुश्किल था, राइट। उनको वर्मिन कहा जाता था। वर्मिन समझते हो क्या होते हैं? नशी, you know, वो बोलते हैं, क्या बोलते हैं, जहरीले जानवर, रैट्स, पेस्ट, कीड़े मकोड़े कहा जाता था। ये चूहे हैं, कीड़े मकोड़े हैं। उनके मूवमेंट को ऐसे कंसिडर किया जाता था कि मानो कोई you know चूहा चलकर जा रहा है। लोगों के मन पर इतना कब्जा किया Nazism ने कि उन्होंने लोगों के इमोशंस और लोगों की हेटरेट को पूरी तरीके से ज्यूज के अगेंस्ट में you know develop कर दिया और लोगों को ये भरोसा दिला दिया कि नहीं भाई ज्यूज गलत होते हैं, ज्यूज गलत होते हैं। मेरी बात समझ रहे हो कि Jews are definitely wrong. Same way में वो अलग अलग सेक्शन ऑफ द पॉपुलेशन को साथ में लेकर आते हैं और वो कोशिश करते हैं कि सबकी सपोर्ट को वो अपने साथ ले सकें और वो सबके प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकें। बात समझ रहे हो ना? See this is how Jew was presented कि सोने के ऊपर बैठा हुआ है, पैसे के ऊपर। एंड दिस इज हाउ एक पोस्टर बनाया गया जहां पे नाजी या hitler जो है वर्कर्स को बुला रहा है, पीजेंट्स को बुला रहा है कि नहीं भाई आप मुझे सपोर्ट करो एंड मैं आप सबके दुख दर्द खत्म कर दूंगा। Look at this important dates, बच्चा लोग ये इंपॉर्टेंट है, प्लीज इसको मार्क कर लेना, ठीक है। Ordinary people and the crimes against humanity. अब Nazism को लेकर क्या सभी लोग एक जैसे थे? क्या सभी लोगों ने Nazism को सपोर्ट किया? क्या कोई भी ऐसा नाजी जर्मनी में नहीं था जो Nazism का विरोध करता या Nazism को एक्सेप्ट नहीं करता? कई सारे लोगों ने नाजी आईज से दुनिया को देखा, वो Nazism को ही एक्सेप्ट कर चुके थे और Nazism की आइडियोलॉजी को एक्सेप्ट कर चुके थे और नाजी भाषा ही बोलते थे वो लोग, ठीक है। वो अपने अंदर हेटरेड, गुस्सा, एंगर दबाए बैठे थे ज्यूज के अगेंस्ट में, ज्यूज के अगेंस्ट में। उन्होंने ज्यूज के हाउसेस को मार्क कर दिया, उनको एक स्टार दे दिया और क्या बोला कि भाई ये सस्पिशियस नेबर हैं। और Nazism पे उन्होंने एकदम आंख बंद करके भरोसा कर लिया कि नहीं भाई Nazism ही वो है जो हमारे लिए प्रोस्पेरिटी लाएगा, जो हमारे लिए खुशहाली लाएगा, जो हमें बेटर करेगा। लेकिन ऐसा नहीं है कि हर जर्मन नाजी था, no, not every German was a Nazi. Nazi क्या है? It's an ideology. तो हर जर्मन नाजी आइडियोलॉजी को एक्सेप्ट नहीं करता था। कई सारे लोगों ने Nazism का विरोध भी किया, पुलिस का विरोध किया, डेथ का विरोध किया, लेकिन अल्टीमेटली क्या हुआ? उनको गैस चैम्बर में डालकर उनको मार दिया गया, ठीक है। Maximum Germans they were passive onlookers and apathetic witness. समझे? Passive onlooker and apathetic witness. Passive onlooker, आप कहीं से चलकर जा रहे हो, आप देख रहे हैं एक व्यक्ति को चार लोग मार रहे हैं, आपने कहा मुझे क्या करना, मैं तो चला जाता हूं। एपैथेटिक विटनेस, मैंने उसको विटनेस किया लेकिन मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, I am I am not sympathetic. Sympathy समझते हो ना, सिंपैथेटिक कि ठीक है हमें विटनेस हमने किया, हमारे अंदर सिंपैथी थोड़ी सी आई, लेकिन नहीं हमें मतलब नहीं, चुपचाप चले जाते हैं। इस प्रकार से मैक्सिमम जर्मन्स करते थे क्योंकि उनको खुद की जान का ही डर रहता था।
बात समझ रहे हो? दे वर टू स्केयर्ड, वो बहुत डरे हुए थे विरोध करने में, प्रोटेस्ट करने में। वो यही भरोसा रखते थे कि भाई छोड़ो और चले जाओ, छोड़ो। जैसे pastor Niemöller, he was a resistance fighter, उसने क्या बोला कि लोग प्रोटेस्ट करना ही नहीं चाहते हैं, लोग एकदम शांत हैं और ऑर्डिनरी जर्मन इस चीज को एक्सेप्ट कर चुका है कि जो चल रहा है चलने दो, वो अब उस चीज का विरोध करना ही नहीं चाहते हैं, नाजी एम्पायर का विरोध करना ही नहीं चाहते हैं। सेम वे में ज्यूज क्या फील कर रहे हैं? Jews, Charlotte Beradt, Charlotte Beradt, he is the person जिन्होंने, मतलब she is the person जिन्होंने ज्यूज लोगों की आइडियाज को अपनी डायरी के अंदर रिकॉर्ड किया और बाद में उसको पब्लिश किया, राइट। उस किताब का नाम पड़ा third Reich of dreams, third Reich of dreams. Reichstag समझते हो ना, थर्ड राइक ऑफ ड्रीम्स, ठीक है sir. In fact diary of a young girl आपने पढ़ा होगा, एन फ्रैंक की हमारी, उसमें वो एक, अ, क्या कह सकते हैं नॉवेल भी थी, diary of a young girl by Anne Frank, she was also a Jew. तो ऐसे कई सारे ज्यूज ने अपनी यू नो मेमोरीज के अंदर उन चीज़ों को लिखा हुआ है, अपनी डायरी के अंदर उनको लिखा हुआ है। ऑल्दो वर्ल्ड वॉर के दौरान तो वो कभी भी पब्लिश नहीं हुई, लेकिन उसके बाद लोगों ने उनकी डायरी, उनकी राइटिंग्स को पढ़ना शुरू किया। उन्होंने बताया कि ज्यूज, एक पल ऐसा आया कि ज्यूज खुद बिलीव करने लग गए थे कि नहीं भाई हम लोग क्रूअल हैं, हम लोग बुरे हैं, ठीक है, हम लोग क्रूअल हैं, हम लोग बुरे हैं। वो अपनी लंबी नाक और लंबे लंबे काले बाल और आंखों को इमेजिन करने लगे कि नहीं भाई हम वो चुड़ैल जैसे ही दिखते हैं, हम वो भूत जैसे ही दिखते हैं, राइट। नाजी प्रेस ने ज्यूज के बारे में इतना कुछ किया कि वो ऐसे देख देख कर खुद ही खौफ में आने शुरू हो गए कि क्या हम सच में ऐसे हैं, क्या हम सच में इतने बुरे हैं। इवन सपनों में भी उन्हें अपनी वही इमेजेस दिखती। और माना जाता है कि ज्यूज मरने से पहले 100 बार मरते थे, गैस चैम्बर में पहुंचने से पहले ही वो 100 बार मरते थे। अब नॉलेज अबाउट होलोकॉस्ट, होलोकॉस्ट क्या होता है? लार्ज स्केल में जो जनसंहार हुआ उसको भी होलोकॉस्ट बोलते हैं, एक जगह पे लोगों को मारना इकट्ठा करके। नाजी प्रैक्टिसेस के बारे में हमें पता कब चला? बेसिकली हमें पता चला जब सेकेंड विश्व युद्ध चल रहा था उसके आखिरी सालों में, जब धीरे धीरे करके जर्मनी हार रहा था, तब हमें नाजी प्रैक्टिसेस के बारे में चलना पता चलना शुरू हुआ। लेकिन जब युद्ध खत्म हुआ तब जाके फाइनली सारी चीजें निकलकर बाहर आई, बात समझे, और तब हमें पता चला कि नाजीज ने आखिर लोगों के साथ क्या किया है। जब जर्मनी अपने दुख में डूबा हुआ था, जर्मनी 1945 के आसपास, जब जर्मनी अपने दुख में था, जर्मन्स अपने दुख में डूबे हुए थे कि हम फिर से हार गए, हमारा देश नष्ट हो गया, उस टाइम पे ज्यूज चाहते थे कि दुनिया याद रखे कि इस युद्ध के दौरान हमारे साथ जो कुछ हुआ है, जो एट्रोसिटीज, एट्रोसिटीज का मतलब क्या होता है? मारपीट करना, बहुत बुरा व्यवहार करना, सफरिंग, हमें जो भी सफरिंग हो या उसको दुनिया याद रखे। ये जो होलोकॉस्ट था, उन्होंने इस वॉर को पता है क्या बोला? उन्होंने इस वॉर को होलोकॉस्ट बोला है। लार्ज स्केल में लोगों को मारना, नरसंहार करना, they called it as holocaust.
इनफैक्ट आपको देखने को मिलेगा कि घेटो इनहेबिटेंट, घेटो में जो रह रहे लोग थे, कई बार उनके द्वारा हमें सुनने को मिला कि मैं बस युद्ध खत्म होने के बाद आधे घंटे और जीना चाहता हूं। At its heights, a ghetto inhabitant had said to another that he wanted to outlive the war just for half an hour. War खत्म होने के बाद मैं सिर्फ आधे घंटे और जीना चाहता हूं ताकि मैं देख सकूं कि दुनिया कैसी होती है बिना वॉर के। मैं एक सुकून की जिंदगी जीना चाहता हूं, लोगों को बताना चाहता हूं कि मेरे साथ क्या-क्या हुआ है। Getting my point? Presumably, he meant that he wanted to be able to tell world about what had happened in Nazi Germany. बात समझ रहे हो? आगे चलकर घेटो कैंप लोगों के द्वारा जो डायरीज थी, उनके जो भी चीजें थी, उनको साथ में लाया गया, उनको इकट्ठा किया गया, उनको आर्काइव्स में रखा गया ताकि दुनिया याद रखे कि hitler के अंडर में नाजीज के साथ या बाकी लोगों के साथ जो व्यवहार हुआ था, it was not at all good. ठीक है। इनफैक्ट आपको देखने को मिलेगा कि नाजीज ऐसा चाहते ही नहीं थे कि लोगों तक ये चीजें पहुंचे। तो जब वो युद्ध हारने वाले थे तो नाजी लीडर्स ने बोल दिया कि भाई जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं सब पर पेट्रोल डालो और उनको जला दो ताकि बाद में दुनिया को इस बारे में पता ना चले कि हमने क्या-क्या किया है। लेकिन फिर भी लोगों के मन में, लोगों के दिमाग में आज भी वो डर, वो खौफ, वो हिस्ट्री अभी भी जिंदा है और वो अपने इस डर, खौफ और अपने आइडियाज को फिक्शन, कहानियों के थ्रू, मेमोयर्स, अपनी मेमोरी के through, documentaries, poetry, memorials, museum के थ्रू उसको याद रखना चाहते हैं और लोगों को बताना चाहते हैं कि देखो कैसे, आप खुद ही सोचो ना, इमेजिन करो the way time they were living, जिस टाइम पे ऐसा चल रहा है कि लोगों को घरों से पकड़ पकड़ कर ले जाया जा रहा है और गैस चैम्बर में मारा जा रहा है। आपको पता है आप कभी भी वो हो सकते हो, आप छुप छुप कर अपनी जिंदगी जी रहे हो, राइट। और ये सब उन लोगों के लिए भी एक शर्मनाक कह सकते हैं मसला है जो चुपचाप या तो उनको देखते रहे या तो उनके साथ रहे या तो जिन्होंने कुछ नहीं किया, right. So that's all for this chapter. I hope आप सभी लोगों ने एंजॉय किया होगा इस चैप्टर को। एंजॉय तो मैं नहीं बोलूंगा यार, मतलब मैं क्या कह रहा हूँ, not enjoy, enjoy is not a good term, I mean आप सबको समझ आया होगा, because this chapter always feels bad to me. जब मैं इसको पढ़ता हूँ ना तो मुझे खुद बहुत बुरा लगता है। आप कभी भी देखो ना, आप ऑशविट्स, आपको अगर कभी मौका मिले तो डॉक्यूमेंट्रीज खोल कर देखना यूट्यूब पर, आपको खुद समझ आएगा। ऑशविट्स, एक बार स्पेलिंग देख लेना, ऑशविट्स ये वो जगह थी जहां पर गैस चेंबर्स बनाए गए थे, जहां पे लोगों को पकड़ कर रखा जाता था, जहां पर ज्यूज को मारा जाता था। तो कभी भी वक्त मिले, कभी भी मौका मिले तो इनको देखिएगा, आपको बहुत सी चीजें सीखने को मिलेंगी, जानने को मिलेंगी। So this chapter is over, ठीक है। I hope NCERT की लाइनें पढ़कर आपको ज़्यादा अच्छे से चीज़ें समझ आई होंगी, ज़्यादा अच्छे से आप चीज़ों को रिलेट कर पाए होंगे। कोई भी दिक्कत, समस्या, डाउट होता है तो please let me know in the comment section. And एक और चीज़, क्या आप चाहते हैं कि मैं अगले चैप्टर्स को भी ऐसे ही एनसीईआरटी से पढ़ाऊं, तो मुझे चैट पर आप एक बार बता दीजिएगा, ठीक है। आप यस लिखकर मुझे चैट पर बता दीजिएगा कि हाँ सर, हम चाहते हैं कि आप एनसीईआरटी के थ्रू ही ऐसे ही पढ़ाएं, इंस्टेड ऑफ पीपीटीज आप ऐसे एनसीईआरटी ही लेकर आइए और उससे ही पढ़ाइए, क्योंकि ये हमें ज़्यादा समझ आती है। तो आप उसमें लिख दीजिएगा एनसीईआरटी यस, और जिनको लगता है कि नहीं पीपीटी ज़्यादा ईजी होती है वो पीपीटी लिख देंगे, ठीक है। आई होप सारी चीज़ें यहाँ पर आप लोगों को क्लियर हैं और चैप्टर समझ आया है। मिलता हूं मैं आपसे अगली क्लास के अंदर। Till then take care, bye bye. Diwali के अच्छे से तैयारियां कीजिए, जमकर मस्ती कीजिए, मिठाइयाँ खाइए, बट अपनी हेल्थ का भी ख्याल रखिए। Stay safe, stay happy, happy Diwali to you all in advance. Thank you very much people, take care, bye bye. जय हिंद, जय भारत। मुस्कुराते रहिए और याद रखिएगा हमारा मोटो, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। Thank you very much people, take care, keep smiling.